हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब भी अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त क्लास को। काफ़ी अच्छी क्लास होने वाली है, आप लोग इसको दबा करके लाइक करिएगा। आपकी जिम्मेदारी है क्लास को आकर के ज्वाइन करने की और हमारी जिम्मेदारी है आप लोगों को economics घोल के पिलाने की। तो economics से जो लोग, जिन लोगों को भय लगता है, जो, जो लोग हैं वो डरते हैं economics पढ़ने से, तो अब आप लोगों के लिए economics से हम मोहब्बत करा देंगे और आप लोगों के economics से जो क्वेश्चन है वो भी गलत नहीं हुआ करेंगे। और economics की महामैराथन क्लास भी आप लोगों की चलेगी। तो 3 अप्रैल को सबसे पहले हम आप लोगों के लिए economics ही पढ़ाने वाले हैं, महामैराथन क्लास। ये आप लोगों के लिए सुपर से डुपर बना देगी और आप लोग जितने क्वेश्चन economics में सही करते हैं उससे आप लोग 3-4 क्वेश्चन 5 क्वेश्चन तक एक्स्ट्रा सही करेंगे तो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। 7-7 घंटे की क्लासेस चलेंगी, लगभग में हम 14 से 15 घंटे में पूरी पूरी अर्थव्यवस्था कवर कर लेंगे मजे मजे में। और सभी सब्जेक्टों पर आप लोगों के लिए महामैराथन क्लासेस हैं वो दी जाएंगी इस बार। तो अभी तक आप लोग अगर क्लब से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो क्लब को ज्वाइन कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें अपने चैनल को। और जिन लोगों ने आज तक कभी भी economics नहीं पढ़ा है, समस्या आती है economics, तो जीरो टू हीरो वाली क्लासेस पढ़ी हुई हैं पीटी और मेंस दोनों के लिए। सिर्फ 44 लेक्चर जाकर के देख लीजिए, आपका ऐसा कॉन्सेप्ट बन जाएगा economics का कि आप लोगों को कोई भी समस्या नहीं आएगी। ओके, ये देखिए 44 लेक्चर आप लोगों के लिए देखने को मिलेंगे। इसकी प्लेलिस्ट है वो हमारे चैनल पे मिल जाएगी, अगर नहीं मिले तो आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, वहां पर हम आप लोगों के लिए लिंक शेयर कर देंगे। ओके, तो देखिए इस तरह से आप लोगों के लिए क्लासेस, लेटेस्ट क्लासेस आप लोगों को 2023 के लिए देखने को मिलेंगी। और आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है, हमारा जो vision 365 की जो क्लासेस चल रही हैं उसके लिए बहुत सारा प्यार दिया, तो उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग घर बैठे टेस्ट सीरीज या फिर जो vision 365 की पीडीएफ मंगाना चाहते हैं हार्ड कॉपी में, तो आप लोग घर बैठे मंगा सकते हैं। इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप लोग व्हाट्सएप पर और कॉल पे बात करके आप लोग मंगा सकते हैं। लोएस्ट कॉस्ट पर इंडिया में ये प्रोवाइड करेंगे आपके लिए। ओके, तो आप लोगों को ये चीज़ देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि आज की क्लास है ये रिकॉर्डेड आप लोगों को दे रहे हैं, तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छी बात है। देखिए एक्चुअली क्या हुआ था, आज हम आप लोगों के लिए जब क्लास दे रहे थे तो उस वक्त हमारा कंप्यूटर है वो थोड़ा सा गर्म हो गया था और गर्म होने की वजह से हैंग कर रहा था, तो आधे घंटे तक हम स्ट्रगल करते रहे, पढ़ाते रहे, उसमें बीच बीच में डिस्टर्ब करता रहा वो। तो क्लास 1.5 घंटे तक चली थी, फिर हमने ब्रेक कर दी थी। ओके, तो इस वजह से हमने बोला था कि हम आपको रात में रिकॉर्ड करके दे देंगे, तो इसी वजह से रात में हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं। ये सुबह तक आप लोगों के लिए लेक्चर मिल जाएगा, लेकिन हम स्टार्टिंग से ही रिकॉर्ड कर देते हैं क्योंकि ये वो वाला लेक्चर हम डिलीट कर देंगे क्योंकि लगभग में उसमें बत्तीस से पैंतीस मिनट है वो कंप्यूटर डिस्टर्ब रहा था। कंप्यूटर को क्या हो गया था, तो रात भर ये हमसे गलती से ओपन रह गया था हमारा कंप्यूटर, हमने इसको बंद नहीं किया था और इस फिर दोपहर तक ये ऑन रहा, इस वजह से थोड़ा सा गर्मा गया था। ये नखरे दिखाने लगता है कभी कभार, जैसे बीबियां नखरे दिखाती हैं तो ये हमारी बीबी से कम नहीं है, तो ये भी बहुत नखरे दिखाते हैं, तो इसको मनाना पड़ता है। तो हमने अभी नीचे से इसके एयर कंडीशनर लगाया, हमने कहा भैया तू थोड़ा सा ठंडा हो जा, तो इसको ठंडा किए। अब आप लोगों के लिए क्लास रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत ही जबरदस्त क्लास को। और जिन लोगों ने क्लास स्टार्टिंग की देख ली है तो हम बीच में जो टाइमलाइन होती है ना उसमें हम एक जो चैप्टर है वो ऐड कर देंगे, तो आप लोग वहां पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप लोग वहां पर जंप हो जाएंगे जहां से हमने क्लास को ब्रेक किया था। तो वो वाली भी क्लास बहुत मज़ेदार थी, आप लोगों ने बहुत सारा लाइक किया, बहुत सारा प्यार दिया था, लेकिन वो क्लास डिलीट कर दी जाएगी या फिर अनलिस्टेड कर दी जाएगी, क्योंकि उसमें तीस मिनट का है वो क्लास डिस्टर्ब हो गया था, मतलब उसमें बार बार कंप्यूटर हैंग कर जा रहा था, तो वो अच्छा नहीं लगता है, तो इस वजह से ये रिकॉर्ड कर देते। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय आप लोगों का बर्बाद नहीं करते हैं। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर पहला टॉपिक है डिजिटल कर। डिजिटल टैक्स नाम से ही लग रहा है, जो टैक्स है डिजिटल पर लगता होगा, डिजिटली लगता होगा, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिजिटल टैक्स बोलते हैं। आखिर ये कहाँ पर लगता है, तो देखिए जो विज्ञापन कराए जाते हैं कंपनियों से, तो जो मल्टीनेशनल कंपनी होती हैं जिनके मुख्यालय कहीं और होते हैं, हम उन पर कराते हैं जा करके विज्ञापन यानी कि एडवर्टाइजमेंट कराते हैं। जैसे आरजी सर का आप लोग तो सपोर्ट कर नहीं रहे, तो हमने सोचा चलो गूगल पे ही जा करके, फेसबुक पर जा करके, इंस्टाग्राम पर जा करके ही एडवर्टाइजमेंट करा लिया जाए अपने क्लब का। आप तो लाइक शेयर करते नहीं है, तो आरजी सर ने सोचा, और आरजी सर का ज्यादा बजट नहीं है, आरजी सर गरीब है, तो इस वजह से उन्होंने सोचा सौ रुपए का ही चलो एडवर्टाइजमेंट करा लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं सौ रुपए का हमने एडवर्टाइजमेंट कराया, किसके पास में, एफबी के पास में या फिर इंस्टाग्राम के पास में गए, हमने कहा भैया हमारा एडवर्टाइजमेंट कर दो सौ रुपया का, तो ठीक है, बोले कि सौ रुपया का एडवर्टाइजमेंट कर देंगे, हमको सौ रुपया दो। तो आरजी सर जब सौ रुपया पे कर रहे थे तो उस आरजी सर ने क्या किया, जैसे मानते हैं डिजिटल टैक्स है यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल के लिए छह परसेंट लगता है, तो सौ रुपए का छह परसेंट कितना हुआ, छह रुपया हो गया ना। हम ये छह रुपए काट लेंगे सौ रुपया में से, और शेष रुपए जो बचेगा कितना रुपए बचेगा, नाइन्टी फोर रुपए बचा है ना, तो नाइन्टी फोर रुपए है ये पे कर देंगे किसके लिए, एफबी के लिए, फेसबुक के लिए पे कर देंगे, कहेंगे अब हमारा मस्त आप जाकर के एडवर्टाइजमेंट करिए जाकर के। तो देखिए जो ये छह रुपए है आरजी सर रख करके क्या इसको एंजॉय करेंगे, चलो जाते हैं पानी पूरी खाते नहीं, ये जो छह रुपए हैं ये टैक्स के रूप में चले जाएंगे, एक गवर्नमेंट के पास में चले जाएंगे, यानी कि गवर्नमेंट के पास में टैक्स के रूप में छह रुपए दे दिए जाएंगे, यानी कि इस स्रोत पर ही ये टैक्स की कटौती करके भारत सरकार को दे दी जाएगी। तो देखिए ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए हमने जो ये एडवर्टाइजमेंट कराया, तो एडवर्टाइजमेंट कराया तो वो कंपनी है भौतिक रूप से भारत में उपस्थित नहीं है, वो हो सकता है न्यूयॉर्क में भौतिक रूप से उपस्थित हो, सिंगापुर में हो, जापान में हो, किसी अन्य देश में हो। अब हमने पैसा पे किया वो तो वहां चला गया, तो उस वो कंपनी है वो भारत के लिए किसी भी प्रकार का टैक्स नहीं देती थी, तो भारत सरकार को घाटा हो जाता था। तो इसी वजह से डिजिटल टैक्स लगाया गया। ओके, इसी वजह से डिजिटल टैक्स लगाया गया क्योंकि वो जो फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, उसकी कोई भौतिक इकाई या फिर भौतिक रूप से भारत में तो उपस्थित है नहीं, तो इस वजह से वो टैक्स नहीं देती थी, इसीलिए डिजिटल टैक्स है देशों ने लगाया, भारत ने भी डिजिटल टैक्स लगाया। तो ये चीज देखने को मिलेगी। लेकिन आखिर भैया ये न्यूज में क्यों है, तो चलिए हम लोग देख लेते हैं न्यूज में क्यों है। तो न्यूज में इसलिए है, जो डिजिटल कर इसलिए न्यूज में है क्योंकि देखिए जी ट्वेंटी फोर आप लोगों के लिए एक समूह देखने को मिलेगा, नीचे दिया रखा है जी ट्वेंटी फोर क्या है। जी ट्वेंटी फोर समूह में शामिल भारत समेत जो विकासशील देश थे, इन्होंने देखिए विरोध किया है जो डिजिटल सर्विस टैक्स से संबंधित एक संबंधित एक संप्रभु वचन लेने की बात की गई है, तो उसके संबंध में यहाँ पर इन देशों ने विरोध किया है। आखिर ये संप्रभु वचन क्या है, इसमें बोला गया है कि जो डिजिटल टैक्स लगाया जाता है देशों के द्वारा वो नहीं लगाया जाएगा, वो डिजिटल टैक्स लागू नहीं किया जाएगा। क्यों नहीं लागू किया जाएगा, तो देखिए ऐसी बात क्यों आई, क्योंकि आप लोग देखने को मिलेगा ये ओईसीडी, OECD आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए इसकी फुल फॉर्म इधर है, organisation for economics cooperation and development. आप लोगों के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन ये देखने को मिलेगा। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो कर व्यवस्था है उसको सुलभ बनाता है, इजी बनाता है, जिससे देशों के बीच में व्यापार है वो आसानी से हो सके, उसके लिए कार्य करता है। समझ लीजिए इसका यही कार्य है कि डिजिटलीकरण करना और नियमों और कानूनों को क्या एक तरह से सुलभ बनाना वित्तीय मामलों में। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर एक इक्वलाइजेशन लेवी, इक्वलाइजेशन लेवी इसने देखिए इस प्रस्ताव के तहत देशों से भविष्य में इक्वलाइजेशन लेवी, इक्वलाइजेशन लेवी का मतलब क्या है, जैसे कि ये डिजिटल सर्विस टैक्स लगाया जाता है, ये भी क्या है एक प्रकार का इक्वलाइजेशन लेवी टैक्स ही है, तो इसे लागू नहीं करने की मांग इसमें की गई है। तो ये हम, हम हमारे जैसे विकासशील देश हैं उसने इसका विरोध किया, भैया इससे तो हमें क्या हो जाएगा, घाटा हो जाएगा। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। देखिए इस कदम से जो, क्योंकि आप लोगों को देखने को मिलेगा ये विरोध किया गया है विकासशील देशों के द्वारा और भारत के द्वारा विरोध किया गया है, इस वजह से इस कदम से वैश्विक कर समझौते को लागू करने में देरी होगी। देखिए जो वैश्विक कर समझौता है इसमें वैश्विक स्तर पर जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं उनसे निपटने के लिए, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी सुनती नहीं देशों की, छोटे मोटे देशों की तो वो सुनती नहीं। फेसबुक, फेसबुक, गूगल ये वर्तमान में कोई एक कंपनी नहीं है, बल्कि एक अपने आप में एक देश देखने को मिलेगा, ये सुनती नहीं है किसी की। ओके, अमेजन हो गया, ये गूगल हो गया, यूट्यूब हो गया, ये, ये छोटी मोटी कंपनियां नहीं है, ये पूरे के पूरे अपने आप में स्वयं में एक देश है, ये किसी की सुनते ही नहीं है। तो बोले कि इनको कंट्रोल करने के लिए क्या भैया एक तरह से क्या लाया जाए, आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर डिजिटल सर्विस टैक्स वस्तुतः ओ की दो स्तंभों वाली योजना का एक हिस्सा आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए 2021 में दो स्तंभों वाली इस योजना पर भारत सहित 138 देशों ने सहमति दी थी, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए एक तरह से कर सुधार के लिए एक तरह से लाया गया। तो चलिए हम आप यहाँ पर बात कर लेते हैं OECD की जो दो स्तंभ वाली योजना है आखिर ये है क्या, टू पिलर प्लान क्या है इसका। तो देखिए हम आप लोगों को थोड़ा सा जूम कर देते हैं जिससे आप लोगों के लिए थोड़ा सा क्लियर दिखे। देखिए अगर हम बात करें कि यहाँ पर आखिर ये टू पिलर प्लान लाना क्यों पड़ा, तो लाना इसलिए पड़ा क्योंकि बीईपीएस, बीईपीएस क्या है, base erosion and profit shifting. Base erosion profit shifting है, ये एक तरह की शब्दावली है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे कि बहुत सारे देश होते हैं जहां पर कुछ देशों में टैक्स कम लगता है, कुछ देशों में टैक्स ज्यादा लगता है और कंपनियां बड़ी चंट होती हैं। कंपनियां क्या करती हैं, जहां पर टैक्स कम लगता है वहां पर अपने प्रॉफिट को शिफ्ट कर देती हैं, इसीलिए इसका नाम है base erosion and profit shifting. Profit का क्या कर दिया जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए हम एक तरफ ले लेते हैं कोई एक्स देश, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए भारत ही ले लेते हैं। भारत में मानते हैं तीस परसेंट टैक्स लगता है, तीस परसेंट टैक्स लगता है, और कोई सा दूसरा देश, देखिए यहाँ पर आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे कि कोई देश है, एक एक्स देश है, तो एक्स देश वहां पर तीस परसेंट टैक्स लगता है, और कोई बाई देश है तो बाई देश है वहां पर सिर्फ पांच परसेंट टैक्स लगता है। अब ये सोचिए, मानते हैं ये क्लब कंपनी है, आरजी सर की ही कंपनी है, आरजी सर बड़े चंटे हैं, मानते हैं इन्होंने सौ रुपए का प्रॉफिट कमाया, सौ रुपए का प्रॉफिट कमाया। अब देखिए सौ रुपए का प्रॉफिट अगर हम भारत में कमाएं, यानी कि यहाँ पर अगर हम सौ रुपए का प्रॉफिट कमाएं तो इस पर कितने रुपए हमको टैक्स देना पड़ेगा, तीस परसेंट, यानी कि सौ रुपया में से तीस रुपया कौन ले जाएगी, भारत सरकार ही ले जाएगी। तो ये तो बड़ी समस्या जी। तो आरजी सर बड़े चंट हैं, ये क्या करेंगे, ऐसी इस तरह की एक व्यवस्था करेंगे, कोई एक जो हमारे कानून है उनमें कोई ना कोई लूप होल होता है, कोई कमी होती है, हम उसी का लाभ उठाएंगे और लाभ उठा करके हम क्या करेंगे, इस तरह से जो ये प्रॉफिट है हम दिखा देंगे कि हमारा जो प्रॉफिट है ये बाई देश में हुआ है, ये बाई देश में प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट को शिफ्ट कर देंगे। ये प्रॉफिट को कैसे शिफ्ट किया जाता है economics में हम आप लोगों को पढ़ाएंगे। वैसे आप लोग economics की क्लास करेंगे तो वहां भी देख सकते हैं, मैराथन क्लास करेंगे तो वहां पर भी हम लोग आप लोगों को बता देंगे। ये प्रॉफिट अगर हम यहाँ दिखाए तो हमको तीस रुपए के रूप में टैक्स के रूप में देना पड़ेगा, और अगर यही हम सौ रुपए को अगर हम बाई देश में दिखा दिए तो आपको देखने को मिलेगा सिर्फ पांच रुपए हमको टैक्स देना पड़ेगा। तो कितनी अच्छी बात है, कितनी अच्छी बात है। तो हम कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा लाभ कहां पर दिखाया जाए, ज्यादा से ज्यादा लाभ बाई देश में दिखाया जाए और कम से कम लाभ है वो एक्स देश में दिखाया जाए, यानी कि भारत जैसे विकासशील देशों में दिखाया जाए जहां पर टैक्स रेट क्या होता है, ज्यादा होता है। देखिए।
इसी को बोलते हैं प्रॉफिट शिफ्टिंग। प्रॉफिट का क्या कर दिया जाता है, शिफ्ट कर दिया जाता है। जैसे कि सिंगापुर, वहां पर बहुत कम टैक्स लगता है। तो ये कंपनियां होती हैं, ये अपने मुख्यालय को उस देश में स्थापित कर देती हैं जिसने बहुत सारे देशों के साथ में एग्रीमेंट करके रखा होता है। जैसे सिंगापुर है, वो बहुत सारे देशों के साथ में एग्रीमेंट करके रखा है। तो जो ये कंपनियां हैं ना, ये अपने सिर्फ जो मुख्यालय है वो उसको स्थापित कर देती हैं सिंगापुर में, या फिर सेल कंपनियों की स्थापना कर देती हैं सिंगापुर में, या फिर उसी तरह के जो देश होते हैं उनमें स्थापित कर देती हैं। तो इसी को बोलते हैं बीईपीएस के नाम से जानते हैं, यानी कि base erosion and profit shifting के नाम से जानते हैं। तो वस्तुतः बहुराष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा प्रयोग की जाने वाली टैक्स प्लानिंग, टैक्स को प्लान करते हैं वो, ये टैक्स प्लानिंग है, साधारण भाषा में इसी को हम कर चोरी बोलते हैं। संबंधित रणनीतियों को संदर्भित करता है। इसके तहत कंपनी कर निगमों में व्याप्त कमियों और जो अस्पष्टता होती है उसी का लाभ उठा लेती है, जिससे वो अपना पैसा बचा लेती हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा कर बचाओ, टैक्स अवॉइडेंस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो कर बचाव संबंधी प्रयासों का समाधान करने के लिए OECD का फ्रेमवर्क दो स्तंभों पर आधारित है। तो कौन से दो स्तंभों पर आधारित है जिससे इस प्रकार की समस्याएं ना हो, ये जो कंपनियां चंटपना दिखा रही हैं ये ना दिखा पाए, इसके लिए दो स्तंभ लाए गए। समझ गए आप लोग? तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कौन से दो स्तंभ हैं। तो स्तंभ नंबर एक है कि कर अधिकारों का पुनर्वितरण किया जाएगा, मतलब रीएलोकेशन है वो टैक्स का यहाँ पर किया जाएगा। यह 20 बिलियन यूरो से अधिक टर्नओवर वाली जो टर्नओवर वाली जो कंपनियां हैं तथा 10% से अधिक लाभ कमाने वाली करीब जो 100 बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, जो मल्टीनेशनल कंपनी आप लोगों को देखने को मिलेगी, उन्हीं पर ये लागू होगा। तो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, उन्हीं पर ये लागू होगा। साथ में देखिए स्तंभ दो कौन सा है, global anti base erosion mechanism. Base erosion अभी हम आपको बताए थे कि जो कंपनियां होती हैं वो ऐसे देश में अपने मुख्यालय को स्थापित कर देती हैं जहां पर रेट बहुत कम होता है। तो देखिए जो एंटी बेस इरोजन मैकेनिज्म है ग्लोबल लेवल पर, उसको भी लागू करने की बात की गई है। यह वर्ष 2023 से वैश्विक स्तर पर 750 मिलियन यूरो से अधिक के राजस्व वाली बड़ी जो कंपनियां हैं पर 15% का न्यूनतम वैश्विक निगम कर, देखिए न्यूनतम वैश्विक निगम कर है वो निर्धारित करता है, जिस वजह से क्या होंगी कंपनियां ऐसा कार्य नहीं करेंगी कि कम से कम इतना टैक्स तो हर जगह ही लगेगा, चाहे आप सिंगापुर में रहें चाहे कहीं भी रहें, तो इतना टैक्स लगना ही लगना है। तो क्या होगा, जो कंपनियां हैं वो कहेंगी चलो यार इतना ही टैक्स हम वहां दे रहे हैं, यहाँ भी उतना ही टैक्स दे रहे हैं, 1-2% की बात है, चलो कोई बात नहीं, हम इतनी मेहनत क्यों करें, माथा पच्ची क्यों करें। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा जी ट्वेंटी और OECD देशों द्वारा एक ग्लोबल मिनिमम टैक्स पर सहमति व्यक्त की गई है। जो ग्लोबल मिनिमम टैक्स क्या है कि भाई इतना मिनिमम टैक्स तो हर देश लगाएगा, जिससे इस प्रकार की समस्या नहीं आएंगी और देशों के लिए राजस्व की क्षति नहीं होगी। ग्लोबल मिनिमम टैक्स को global minimum corporative tax rate, जिसको G M C T R के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम बात करें G M C T R वस्तुतः जो बेस इरोजन वाला है, जो बेस इरोजन और प्रॉफिट शिफ्टिंग जो आप लोग देखने को मिलेगा, के समावेशी फ्रेमवर्क का एक हिस्सा है। ग्लोबल मिनिमम मिनिमम टैक्स समझौते का उद्देश्य आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए बहुराष्ट्रीय कंपनी को टैक्स हेवन देश, टैक्स हेवन देश उन्हीं को बोलते हैं जहां पर टैक्स रेट कम होता है। टैक्स हेवन देशों में अपने मुनाफे को दिखाने के कारण कम करों का भुगतान करने से रोकना इसका क्या है उद्देश्य देखने को मिलेगा। इसके अलावा जिन देशों में अपनी आर्थिक उपस्थिति से वे लाभ कमाती हैं उस देश में उन्हें कर का भुगतान करने के लिए बाध्य करना है, भले ही वे उस देश में भौतिक रूप से मौजूद हों या ना हो। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी जो अभी हम आप लोगों के लिए बताए हैं। तो यही चीज है और इसमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस वाली चीज नहीं है। देखिए यहाँ पर अगर हम लोग बात करें, ये वाला तो अभी हम लोगों दे, देखे नहीं थे, तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। आप लोग देखने को मिलेगा कि डिजिटल सर्विस टैक्स वस्तुतः OECD की दो स्तंभ वाली योजना का एक हिस्सा है। 2021 में दो स्तंभों वाली इस योजना पर भारत सहित 138 देशों ने सहमति दी थी। इस योजना का उद्देश्य है, वो अभी हम आप लोगों को बताएं, उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय कर निगमों में सुधार करना तथा अर्थव्यवस्था के डिजिटलीकरण से संबंधित चुनौतियों का समाधान करना, इसका आपको उद्देश्य देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें कि भारत में जो डिजिटल टैक्स है वो लगाया जाता है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो, तो डिजिटल वस्तुओं और सेवाओं या डिजिटल कारोबारी गतिविधियों पर लगने वाले कर को डिजिटल टैक्स कहते हैं। जैसे अभी हम आप लोगों के लिए बताए थे, क्या बोलते हैं, डिजिटल टैक्स बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जो डिजिटल टैक्स है ये प्रत्यक्ष कर है। क्या है डिजिटल टैक्स है वो क्या है, एक आप लोगों के लिए प्रत्यक्ष कर देखने को मिलेगा। तो डिजिटल वस्तुओं पर, जैसे कि डिजिटल वस्तुएं क्या होती हैं, जैसे डिजिटल वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जो डिजिटली रूप से हों। जैसे आपने एक गाना रिकॉर्ड कर दिया, आपने एक कार्टून बना दिया, आपने एक एनईएफटी है वो भी एक तरह की आपने, जैसे कि आपने एक चित्र बनाया उसे एनईएफटी में कन्वर्ट करा लिया, तो उस पर भी तो टैक्स लगता है, तो डिजिटल टैक्स उन पर लगते हैं। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें कि भारत ने वर्ष 2016 में छह प्रतिशत के इक्वलाइजेशन लेवी की शुरुआत की थी, यानी कि छह प्रतिशत की इक्वलाइजेशन लेवी 2016 से भारत लगातार चला आ रहा है। इसके तहत ऑनलाइन विज्ञापनों, जो अभी हम आप लोगों को एग्जाम्पल बताए थे कि ऑनलाइन विज्ञापनों तक सीमित सीमित विदेशी डिजिटल कंपनियों पर कर लगाया जाता था, जैसे कि गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जो भी है ए टू जेड, जिस पर भी हम एडवर्टाइजमेंट चलाते हैं। इस प्रकार के कर को डिजिटल एडवर्टाइजिंग टैक्स है वो हम बोलते हैं, यानी कि एडवर्टाइजमेंट के लिए टैक्स लगाए जा रहे हैं, तो इसीलिए इसको digital advertising tax test tax के नाम से जानते हैं। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए, अगर हम बात करें कि भारत सरकार ने वित्त वर्ष 2020 के माध्यम से भारतीय आयकर अधिनियम के दायरे का विस्तार कर जो इक्वलाइजेशन लेवी, जिसको ईएल बोलते हैं, तो ईएल को इसमें शामिल किया है। समान रूप से ईएल 2.0 के नाम से इसको जाना जाता है। अगर हम बात करें ई एल 2.0 एक अप्रैल 2020 से लागू है, यह 2023 के बाद भी जारी रह सकता है। इसका कारण यह है कि अलग-अलग देशों द्वारा लगाए जा रहे इस प्रकार के कर को प्रतिस्थापित करने वाला वैश्विक कर समझौता अपने क्रियान्वयन से संबंधित चुनौतियों का सामना कर रहा है। क्योंकि अभी हमने आप लोगों को बात कर रहे हैं, हमने आप लोगों से अभी बताया है कि देखिए वो अभी उसमें बहुत सारी चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों का सामना करते हुए जब वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वैश्विक लेवल पर जो वैश्विक टैक्सेशन सिस्टम है वो जब लागू हो जाएगा तब हम इसको हटा देंगे। तो अभी क्यों हम हटाए, वरना हमको राजस्व राजस्व की क्षति होगी। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। देखिए इसके तहत अब तक इसके तहत अब तक विदेशी ई कॉमर्स कंपनियों के व्यापार और सेवाओं पर दो प्रतिशत का डिजिटल सर्विस टैक्स। तो देखिए ये क्या है, डिजिटल सर्विस टैक्स है। जैसे उसमें क्या था, डिजिटल एडवर्टाइजिंग टैक्स था, ये डिजिटल सर्विस टैक्स है, सर्विस पर लगने वाला टैक्स सर्विस टैक्स, एडवर्टाइजिंग पर लगने वाला tax advertising tax, digital advertising tax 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 देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो चलिए अगर हम बात करें यहाँ पर, देखिए एक चीज दे रखी है ग्रुप 24। ग्रुप 24 क्या है, तो ग्रुप 24 है एक प्रकार का अंतर अंतर सरकारी समूह देखने को मिलेगा। देखिए यह एक अंतरराष्ट्रीय मौद्रिक मामलों और विकास पर एक अंतर सरकारी समूह है। इसे वर्ष 1971 में जी सेवन सेवन यानी कि जी सतहत्तर द्वारा स्थापित किया गया था। औपचारिक रूप से इसकी स्थापना है वो 1972 में की गई। अगर हम इसके उद्देश्यों की बात करें तो उद्देश्यों की बात करें तो देखिए इसका उद्देश्य ब्रेटन वुड्स संस्था, ये 1944 में जो ब्रेटन वुड्स संस्था आप लोग जानते होंगे जो निकल के आई थी, के मंचों पर होने वाली चर्चाओं और निर्णयों में मौद्रिक और एवं विकास संबंधी मुद्दों पर विकासशील देशों के विचार को रखना इसका उद्देश्य आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसका मुख्यालय का है, जो चीज आप लोगों को महत्वपूर्ण ध्यान रखनी है, इसका मुख्यालय यूएसए वॉशिंगटन डीसी में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसमें देखिए कितने सदस्य हैं, वर्तमान में इसमें 29 सदस्य देखने को मिलेंगे। भारत भी क्या है, इसका सदस्य है। तो जी ट्वेंटी फोर का भारत भी एक सदस्य आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो प्रमुख बात है। देखिए मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। देखिए आप लोग थोड़ा सा हाई क्वालिटी में चलाया करिए, क्योंकि जूम जूम बहुत ज़्यादा करने पर ही कट जाता है। तो 720 में आप लोग चलाया करिए, फिर 480 में चलाया करिए, बहुत ही एकदम क्लियर आप लोगों के लिए दिखेगा। तो देखिए इन कंपनियों में अमेजन, बेलमार्ट और आप लोगों को बेलमार्ट के स्वामित्व वाली जो फ्लिपकार्ट है जिस पर आप लोग शॉपिंग करते होंगे, तो अमेजन है जो अम्माजान आप लोग देखने को मिलेगी, इस पर भी आप लोग जाकर के शॉपिंग करते होंगे। और दो करोड़ या उससे अधिक की वार्षिक टर्नओवर वाली जो कंपनियां हैं उनको शामिल किया जाएगा। देखिए यहाँ पर डिजिटल सर्विस टैक्स का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि भारतीय डिजिटल बाजार से अर्जित राजस्व पर विदेशी डिजिटल सेवा प्रदाता उचित कर का भुगतान करे। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें कि जो वैश्विक स्तर पर जो टैक्स को लाने की बात की जा रही है, इसमें बहुत सारी चुनौतियां भी हैं इसको लागू करने में, इतनी आसानी से लागू नहीं होगा। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इसके अलग-अलग हित हैं, जैसे कि यूरोप है उसके अपने हित हैं, अमेरिका है उसके अपने हित हैं। तो यूरोप देश ने डिजिटल कराधान है वो अपने यहाँ लागू करके रखा है। उसी तरह से यूएसए है उसने अपने यहाँ न्यून वैश्विक न्यूनतम दर है वो लागू करके रखी है। तो इन्हें पहले अपने यहाँ इन कानूनों में संशोधन करना पड़ेगा। संशोधन करने के पश्चात ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। सभी देश हैं, प्रमुख प्रमुख देश है, वो अपने इनमें संशोधन करेंगे, तभी तो वैश्विक लेवल पर जो कर व्यवस्था है वो लागू हो पाएगी। तो एक तो ये चुनौती है भाई, क्योंकि सभी के हित क्या है अलग-अलग देखने को मिलेंगे। वहीं यूएसए और यूरोप दोनों की विधायिका अब इन समझौतों को लागू करने के लिए आवश्यक कानूनों को पारित करने के लिए संघर्ष कर रही हैं। उदाहरण के लिए हाल ही में हंगरी ने यूरोपीय संघ के न्यूनतम न्यूनतम निगम कर कर को दिया गया समर्थन है वो वापस ले लिया है। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। इसी तरह से अगर हम बात करें ओईसीडी के बारे में, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की अगर हम लोग बात करें, इसका मुख्यालय आप लोगों के लिए पेरिस में देखने को मिलेगा, फ्रांस में आप लोगों को आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए अगर हम इसकी उत्पत्ति की बात करें, जो ओईसीडी है इसकी उत्पत्ति है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन आप लोग देखने को मिलेगी। इसकी स्थापना है 1961 में इसकी स्थापना इस संगठन के बदले की गई थी। पहले एक संगठन था आर्थिक सहयोग संगठन, ये आर्थिक सहयोग संगठन जिसको OEEC के नाम से जानते हैं, इसकी जगह पर OECD की स्थापना की गई है। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगा। ओ OEEC की अगर OEEC की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना 1948 में की गई थी कि देखिए जो यूरोपीय पुनर्निर्माण हेतु यूरोपीय पुनर्निर्माण हेतु जो मार्शल मार्शल योजना बनाई गई थी। आप लोग देखिए ये समय के आप लोगों को देखने को मिलेगा 1948 जो ये समय था, अभी यूरोप है वहां पर एक ताजा ताजा द्वितीय विश्व युद्ध है वो खत्म हुआ था और उसमें यूरोप को बहुत ज्यादा क्षति हुई थी। यूरोप में फिर से पुनर्निर्माण करने के लिए एक मार्शल लॉ लाई गई थी। मार्शल लॉ के तहत क्या है, यूरोप को फिर से फिर से डेवलप करने की बात की गई थी कि भाई जो क्षति बती हुई है, युद्ध बुद्ध कर लिया है, अब चलो विकास करते हैं चल करके। तो ये मार्शल लॉ को संचालित करने के लिए इस संस्था का गठन किया गया था। फिर बाद में इसी संस्था के स्थान पर आर्थिक सहयोग और विकास संगठन की स्थापना कर दी गई। अगर हम देखिए इसके उद्देश्य की बात करें तो बेहतर जीवन के लिए बेहतर नीतियां इस संगठन का आदर्श वाक्य आप लोगों को देखने को मिलेगा, आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो सभी के लिए समृद्ध समानता, अवसर और कल्याण को बढ़ावा देती है। ये चीज है। देखिए एक प्रमुख बात है कि भारत है वो इस संगठन का सदस्य नहीं है, लेकिन साझेदार आप लोगों को देखने को मिलेगा। सदस्य नहीं है लेकिन साझेदार में से एक भारत भी इस संगठन का है। देखिए अगर हम बात करें महत्वपूर्ण जानकारी तो इसमें बहुत ज्यादा ऐसी महत्वपूर्ण चीजें नहीं है, ये चीजें आप लोग देख सकते हैं। अगर हम बात करें देखिए एक प्रमुख प्रकाशन या फिर सूचकांक की बात करें तो अंतरराष्ट्रीय प्रवासन आउटलुक है वो ये रिलीज करता है। तो ये आउटलुक आप लोग ध्यान रखना है कौन रिलीज करता है, OECD रिलीज करता है। और साथ में बेटर लाइफ इंडेक्स, OECD है एक बेटर लाइफ इंडेक्स है वो भी रिलीज करता है। तो ये दो इंडेक्स है रिलीज करता है, तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखनी है। देखिए यहाँ पर दिया रखा है वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियों पर कराधान एक नेक्स्ट टॉपिक है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं कि वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियों पर कराधान जो टैक्सेशन सिस्टम है वो इस बार न्यूज में रहा है। न्यूज में क्यों रहा है? क्योंकि आप लोगों को देखने को मिलेगा कि केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो देखिए केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड जो सीबीडीटी है ने वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियों पर एक पर एक टीडीएस प्रावधान का अनुपालन करने के तरीके निर्धारित करने के लिए आयकर नियमों में संशोधन किया है। देखिए यहाँ पर आप लोगों को कुछ चीजें देखने को मिलेंगी, जैसे कि एक चीज ये वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियां क्या होती हैं, तो वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियां बेस परिसंपत्तियां होती हैं जो वर्चुअल रूप से हो। जैसे आप लोगों ने बिटकॉइन सुना होगा, बिटकॉइन क्या है, एक प्रकार की परिसंपत्ति ही है, तो वो किस रूप में है, डिजिटल रूप में है। इसी तरह से आप लोगों के लिए एनईएफटी देखने को मिलेगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीजें होती हैं। आप लोगों ने माइनिंग वाली ये चीजें सुनी होंगी, बिटकॉइन होता है, रूबी होता है, बहुत सारे नाम होते हैं, हमको तो याद भी नहीं है। इसी तरह से N A, N E F T देखने को मिलेगा, नॉन फंजिबल टोकन देखने को मिलेगा, जो लास्ट ईयर से क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए अगर हम बात करें कि यहाँ पर तो ये क्या है, ये डिजिटल यानी कि डिजिटली रूप से जो रखी गई है। इसके अलावा यही नहीं बल्कि जो टोकन होते हैं, जो टोकन होते हैं या फिर किसी भी प्रकार के नंबर के रूप में आप लोगों को कोई ऐसी परिसंपत्ति हो, वो सारी चीजें क्या हैं इसी के अंतर्गत इंक्लूड की जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आप गए सिटी कार्ट पीवीआर घूमने के लिए और आपने दस हजार की शॉपिंग की, आप गर्लफ्रेंड के लिए ले गए तो दस हजार की शॉपिंग कोई बड़ी बात नहीं है, या बीबी के लिए ले गए तो एक लाख की शॉपिंग भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो पेंटालून में चले गए तो एक बार में एक साड़ी की कीमत है पचास साठ हजार रुपए मिनिमम, पचास साठ रुपए की एक साड़ी खरीद के लेकर के आए। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसीलिए अच्छे से मेहनत करो, अच्छे से पढ़ाई करो, तभी तो पैसा आएगा आप लोगों के पास में। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि एक लाख की शॉपिंग करी, बदले में आप लोगों के लिए क्या दे दिया गया, एक हजार, एक हजार टोकन दे दिए गए कि भैया दोबारा से आइएगा। जो पॉइंट्स होते हैं, आप पॉइंट्स रिवार्ड जो भी चीज़ आप बोल सकते हैं, वो भी क्या है, एक प्रकार की डिजिटल परिसंपत्ति ही है। देखिए ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेंगी, डिजिटल परिसंपत्ति। इन डिजिटल परिसंपत्ति पर अब टैक्सेशन आप लोगों को जो देखने को मिलेगा उसमें देखिए टीडीएस सिस्टम, जो टीडीएस क्या होता है, tax, tax deducted at source, मतलब जो टैक्स का डिडक्शन कर लिया जाता है, एट सोर्स का मतलब होता है सोर्स पर ही। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए आप, आप जैसे कि एक हजार रुपए पे कर रहे हैं किसी, एक हजार रुपए पे कर रहे हैं किसी वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति के लिए, तो एक हजार रुपए में से जितना भी टैक्स होगा उसे स्रोत पर ही, सोर्स पर ही काट लिया जाएगा। मतलब इसमें से मानते हैं सौ रुपए टैक्स लगा, फॉर एग्जांपल के लिए मान लेते हैं, देखिए सौ रुपए टैक्स लगा तो सौ रुपए है ये टीडीएस के रूप में काट लिया जाएगा। जो शेष रुपए बचा हुआ है नौ सौ रुपए, ये जो, जो भी व्यक्ति है उसके लिए दे दिया जाएगा। जैसे हमसे आप आकर के कोई परिसंपत्ति खरीदे एक हजार रुपए की, तो आप क्या करेंगे, सौ रुपए काट देंगे, नौ सौ रुपए हमको दे देंगे, सौ रुपए का क्या करेंगे, टैक्स के रूप में आप पे कर देंगे। तो कहां पर ये टैक्स कट गया, स्रोत पर ही टैक्स कट, कट गया, इसी को बोलते हैं टीडीएस बोलते हैं। Okay, tax, tax deduction at source के नाम से इसको जाना जाता है। तो देखिए ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें यहाँ पर संशोधित नियमों के तहत, तो संशोधित नियमों के तहत एक वर्ष में दस हजार रुपए से अधिक की जो वर्चुअल डिजिटल एसेट आप लोगों को देखने को मिलेगा, या फिर जो क्रिप्टो करेंसी होती है, क्रिप्टो करेंसी से तो बहुत ही भली भांति आप लोग परिचित होंगे, क्रिप्टो करेंसी बहुत ज्यादा क्रेज बढ़ रहा है इसके, इसको लेकर के। तो वर्चुअल डिजिटल एसेट आप लोगों को देखने को मिलेंगे कि भुगतान पर एक प्रतिशत का जो टीडीएस है वो काट लिया जाएगा। एक प्रतिशत का टीडीएस यानी कि सौ रुपए की अगर आप खरीदे हैं तो उसमें से कितना हो गया, तो आप लोग एक परसेंट यानी कि एक रुपया। लेकिन एक कब लगेगा, तब लगेगा जब एक वर्ष में दस हजार से अधिक, यानी कि एक वर्ष में आप दस हजार रुपए से अधिक की ये जो वर्चुअल डिजिटल एसेट को खरीदते हैं, मतलब उसके लिए भुगतान करते हैं, अगर आप उससे कम, कम की खरीदते हैं एक वर्ष में तो आपको ये टैक्स नहीं काटना है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। ओके, देखिए यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात है कि निर्दिष्ट व्यक्तियों के लिए जो टीडीएस की सीमा है वो पचास हजार रुपए होगी एक वर्ष के लिए। किन लोगों के लिए, तो ऐसे व्यक्ति या फिर हिंदू अविभाजित परिवार शामिल हैं जिन्हें आईटी अधिनियम के तहत अपने खाते का ऑडिट कराना आवश्यक है, उन लोगों के लिए सीमा पचास हजार रुपए देखने को मिलेगी। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर एक चीज दे रखी है, वर्चुअल डिजिटल एसेट जो है, जिसको बीडीए के नाम से हम लोग जानते हैं, इससे बहुत सारी चिंताएं तो चिंताएं तो बहुत सारी देखने को मिलेंगी। देखिए इसमें एक उच्च जोखिम भरी परिसंपत्ति हो, हो, होती है। जैसे कि आज आपके पास में कोई डिजिटल करेंसी है, एनईएफटी है, या फिर आपके पास में कोई कोई भी करेंसी आप लोगों के पास में डिजिटल रूप से है, तो हो सकता है मतलब जो हम यहाँ पर जैसे कि उन करेंसियों की बात कर रहे हैं जो करेंसी डिजिटल रूप में है, जो जैसे कि बिटकॉइन हो गया, रूबी हो गया, एनईएफटी हो गया, उनकी हम बात कर रहे हैं। जो उन डिजिटल करेंसियों से आप लोग मत समझ लीजिएगा, जो हमारा पैसा है वो डिजिटल रूप में, जैसे कि आरबीआई के द्वारा ई रूपी जारी किया जा रहा है, भाई वो है, उससे इतनी समस्याएं नहीं है क्योंकि वो तो भारत सरकार की ही देता है, ये भारत सरकार की देता नहीं है, इनमें समस्याएं हैं। तो देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा, अगर हम बात करें इनमें क्या होता है, जोखिम बहुत ज्यादा होता है। आज आपके पास में जो डिजिटल करेंसी है उसका हो सकता है एक करोड़ प्राइस हो, लेकिन हो सकता है सुबह उसका प्राइस क्या हो जाए, मूल्य क्या हो जाए, शून्य हो जाए, और कोई कहने वाला नहीं है कि ये शून्य क्यों हो गया। हो सकता है कोई खरीदारी ही मार्केट में ना बचे, आपकी एनईएफटी खरीदने के लिए कोई तैयारी ना हो तो वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। कोई आपकी क्रिप्टो करेंसी खरीदने के लिए तैयार ना हो तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। तो जोखिम बहुत ज्यादा है। ये व्यापक रूप से अविनियमित है, मतलब इसको कोई भी रेगुलेट नहीं करता है। इससे लेन देन में कोई भी नुकसान होने पर विनियामक से किसी भी प्रकार की मदद नहीं मिलती है। यानी कि भाई आपके पास साथ में कोई नुकसान हो गया, धोखाधड़ी हो गई, तो किसके पास जाएंगे, किस, किसी के पास नहीं जाएंगे। जैसे आपके पास में 2000 का नोट है, 500 का नोट है, उस पर लिखा होगा सुंदर सुंदर शब्दों में आरबीआई के हस्ताक्षर के साथ कि मैं धारक को 500 रुपए अदा करने का वचन देता हूँ। जितना उसने अपनी पत्नी के साथ वचन नहीं लिए होंगे उतने नोटों पर उसने क्या वचन दिए हैं, हर नोट पर एक एक वचन दिया है वर्तमान का जो भी गवर्नर होता है। ओके, आप लोग कमेंट करके बताना है कि अच्छा बताइएगा जो एक रुपए होता है, एक रुपए का जो नोट होता है उस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं। एक रुपए का जो नोट होता है, नोट की हम बात कर रहे हैं, सिक्के की बात नहीं कर रहे हैं। एक रुपए का नोट होता है उस पर किसके हस्ताक्षर होते हैं, जैसे कि पाँच सौ, पाँच सौ और दो हजार के नोट पर तो आरबीआई के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं बताइएगा आप लोग, तो कमेंट करके सभी लोगों के लिए बताना है। इससे संबंधित कुछ चिंताएं और जिनको नहीं पता वो मैराथन क्लास आकर के ज्वाइन करें। देखिए इसमें बहुत सारी समस्याएं हैं, कौन कौन सी समस्याएं हैं जो डिजिटल एसेट को लेकर के, ये देखिए वित्तीय प्रणाली को अस्थिर कर सकता है और आप लोगों को देखने को मिलेगा देश के लिए संप्रभुता के खिलाफ है, देश की संप्रभुता के हितों के खिलाफ देखने को मिलेगा, क्योंकि एक, एक पैरेलल इकोनॉमी इससे चलने लगती है और उस पर आरबीआई का कोई कंट्रोल नहीं होता है। इस वजह से मौद्रिक आरबीआई मौद्रिक नीतियां जारी करके अर्थव्यवस्था में तरलता को कम ज्यादा करने का प्रयास करती है। अब आरबीआई है, अगर लोग ज्यादा मात्रा में अगर वर्चुअल एसेट का उपयोग करने लगे, वर्चुअल करेंसी का उपयोग करने लगे, तो आरबीआई है वो रुपया को ही कंट्रोल कर पाएगी। लेकिन सब क्या है डॉलर में या फिर मतलब डॉलर नहीं क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड करें, क्रिप्टो करेंसी या फिर एनईएफटी में ट्रेड करने लगे, तो क्या हो जाएगी, इससे समस्या उत्पन्न हो जाएगी। आरबीआई कुछ भी कर ले कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अर्थव्यवस्था पर। तो जो आरबीआई है उसकी प्रभावशीलता भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये भी एक समस्या वाली बात है। इससे भारतीय अर्थव्यवस्था के एक हिस्से का डॉलरीकरण की आशंका है। डॉलरीकरण क्या है कि भारतीय रुपए की जगह डॉलर का उपयोग करना ही क्या कहलाता है, डॉलरीकरण कहलाता है। इसी तरह से डी डॉलरीकरण सुना होगा आपने, तो डी डॉलरीकरण होता है कि डॉलर की जगह पर कोई अन्य मुद्रा का उपयोग करना डी डॉलरीकरण है। तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर ये मुहिम चलाई जा रही है कि जो देश हैं, जो मेजर ट्रेडिंग कंट्रीज होती हैं, वो आपस में ही क्या करती हैं, अपनी मुद्राओं में या फिर किसी अन्य मुद्रा में वो डिसाइड करती हैं कि हाँ हम क्या करेंगे, यहाँ पर व्यापार करेंगे। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। इससे भारतीय, देखिए यहाँ पर आप लोग देखने को मिलेगा डॉलरीकरण का अर्थ है जो अभी हम आप लोगों को बताया वही यहाँ पर दिए, दिया रखा होगा। देखिए आतंकवाद के वित्त पोषण के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, नशीली दवाओं के तस्करी में भी इस, इसका दुरुपयोग किया जाता है। आज आप लोगों को देखने को मिलेगा जो झारखंड में जो इतना ज्यादा, इतना ज्यादा मतलब झारखंड में इतना ज्यादा क्राइम होता है, फ्रॉड होता है, वो फ्रॉड होने के बाद जो पैसा जाता है वो किस रूप में जाता है, इन्हीं जो डिजिटल एसेट है इन्हीं के रूप में ट्रांसफर होता है दूसरे देशों में, फिर उससे हल्के हल्के वो पैसा है वो भारत में आता है। तो उसको ट्रैक भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि जो हमारी एजेंसियां हैं वो रुपए को तो ट्रैक कर सकती हैं, लेकिन इसको कैसे ट्रैक करेंगे। तो ये जो डिजिटल फॉर्म में जो एसेट होता है इसको ट्रैक करना, क्योंकि इसको कोई भी विनियमित नहीं करता है, तो हम किसके पास जाएंगे कि भैया दिखाओ किधर ये पैसा गया, किधर एक क्रिप्टो करेंसी है, किधर से किधर होकर के घूम करके आई है, तो उसको पता लगाना क्या हो जाता है, थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ट्रैक करना क्या हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। <clears throat> तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। जैसे यहाँ पर देखिए आप लोगों को ये तो चीज हम अभी देखें, आप लोगों को देखने को मिलेगा अगर हम बात करें यहाँ पर वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति के बारे में, तो यहाँ पर जो ये विधेयक देखने को मिलेगा, यहाँ पर वित्त विधेयक 2022 में वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियों को आयकर अधिनियम 1961 के तहत परिभाषित किया गया है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप लोगों को ध्यान रखना है, हो सकता है स्टेटमेंट के रूप में पूछा जाएगा, इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या वर्चुअल डिजिटल, एक कट गया इधर से, आप लोगों को देखने को मिलेगा, पूछा जाएगा कि वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियां हैं, वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियां हैं, क्या इन्हें भारत के किसी कानून में परिभाषित किया गया है? आप सोचेंगे यार ये तो क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी, इसको कहाँ परिभाषित किया गया होगा। तो जो वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्तियां हैं इनके लिए हमारे कानून में परिभाषित किया गया है किसके माध्यम से, वित्त विधेयक 2022 इसीलिए लाया गया इसको परिभाषित करने के लिए। तो आयकर अधिनियम के अंतर्गत, आईटी एक्ट के अंतर्गत अब इसको परिभाषित किया जा चुका है। परिभाषा के रूप में अगर हम देखें तो इन्हें क्रिप्टोग्राफिक माध्यमों या अन्य तरीकों द्वारा उत्पन्न सूचना, कोड, संख्या, टोकन के रूप में परिभाषित किया गया है। जो भारतीय या विदेशी मुद्रा नहीं है उसको हम क्या बोलेंगे, भारतीय या फिर विदेशी मुद्रा के अलावा अन्य जो मुद्राएं इस रूप में हैं उन्हें हम डिजिटल एसेट मानेंगे। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके।
डिजिटल परिसंपत्तियां कहलाएंगी, जो इलेक्ट्रॉनिक रूप से इन डिजिटल एसेट को इलेक्ट्रॉनिक रूप से ट्रांसफर किया जाता है, संग, संग्रहित किया जा सकता है, मतलब स्टोर किया जा सकता है, इनमें व्यापार ट्रेड किया जा सकता है। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए इस, इसमें नॉन फंजिबल टोकन जो एनईएफटी, इससे क्वेश्चन भी आया था लास्ट ईयर, इसके बारे में बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ाएंगे। एनईएफटी और क्रिप्टो आदि आप लोगों को शामिल देखने को मिलेंगी। यह मूल्य, यह मूल्य का एक डिजिटल स्वरूप है जिसका लेन देन किसी प्रतिफल के बदले या उसके बिना किया जाता है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इसमें, इसमें शामिल है क्रिप्टो करेंसी, एनईएफटी और ये सारी चीजें आप लोगों को इसमें शामिल आप लोगों को देखने को मिलेंगी। देखिए अब यहाँ पर कोई ऐसी विशेष बात नहीं है, जो अभी हम आप लोगों को बताए थे वही सेम चीज यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगी कि सेंट्रल बैंक है, इसको कोई रेगुले-, रेगुलेट नहीं करती है। लेकिन कुछ देश हैं जैसे कि एल सैल्वाडोर देखने को मिलेगा, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक देश, कुछ ऐसे देश हैं जिन्होंने इसे कानूनी मुद्रा या फिर सरकारी मुद्रा के रूप में मान्यता दे रखी है, लेकिन अन्य देशों में ऐसा नहीं देखने को मिलेगा। भारत में भी इसे इस तरह से कानूनी मुद्रा या फिर सरकारी मुद्रा का दर्जा नहीं मिला हुआ है। भले ही इसको हमारे कानून में इसको अब परिभाषित कर दिया गया, ये मत समझिएगा कि हाँ अब इसको कानूनी मुद्रा का दर्जा मिल गया, नहीं, ऐसा नहीं है। ओके, बस इसको टैक्स के अंडर में अब लाया गया है। ये चीज देखिए, इसी तरह से डी डॉलराइजेशन आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो अभी हम आपको बताए थे, सेम चीज वही चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम यहाँ पर बात करें वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति पर कराधान की बात करें तो देखिए अगर आप किसी भी प्रकार की वर्चुअल परिसंपत्ति रखते हैं, डिजिटल परिसंपत्ति रखते हैं, तो उस पर अगर आपकी आय होती है तो उस आय पर 30% की दर की समान दर से आपके ऊपर टैक्स लगेगा। आपने सौ सौ रुपए का प्रॉफिट कमाया, जैसे आपके पास में बहुत सारे बिटकॉइन थे या फिर कोई भी चीज थी किसी भी रूप में, अब आपने उससे क्या कमाया है, सौ रुपए लाभ कमाया, तो सौ रुपए में से तीस रुपए यानी कि तीस परसेंट यानी कि तीस रुपए कहाँ चला जाएगा, तीस रुपए गवर्नमेंट के पास में टैक्स के रूप में चला जाएगा। और बहुत प्रमुख बात है कि देखिए जो तीस प्रतिशत की समान दर से टैक्स लगेगा और इसे किसी अन्य नुकसान की भरपाई के रूप में नहीं दर्शाया जा सकता। यानी कि आपने दिखाया कि सौ रुपए का हमको लाभ हुआ, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप ये दिखाएं कि हमको पचास रुपए का तो किसी कारणवश दूसरी हमें हमारे पास में एनईएफटी थी उससे हमको क्या हो गया, नुकसान हो गया, तो भैया ये उसमें लेस कर दो, ऐसा नहीं होने वाला आप लोग देखने को मिलेगा। जैसे आपने कहा कि हमारे पास में कि किसी दूसरे की, मतलब जैसे कि आपकी इनकम या किसी चीज में आपको नुकसान हो गया, पचास रुपए का किसी भी चीज में नुकसान हो गया, या फिर दूसरी परिसंपत्ति जो आपके पास में थी एनईएफटी उसमें आप लोगों को नुकसान हो गया, तो ये चीज नहीं है कि आपने दिखाया कि भाई ये सौ रुपए का लाभ हुआ और किसी में हमको पचास रुपए का नुकसान हो गया, इस हिसाब से हमारा नेट प्रॉफिट तो पचास रुपए बचा, तो नेट प्रॉफिट है तो इस पर इस पर तीस परसेंट का टैक्स लगाया जाए तो नहीं, ऐसा नहीं होगा कि पंद्रह रुपए आपसे टैक्स लिया जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा कि सौ रुपए का आपको प्रॉफिट हुआ, उस सौ रुपए पर ही आपको ये देना है। यहाँ पर कि, किसी भी अन्य नुकसान की भरपाई के रूप में इसमें नहीं दर्शाया जा सकता, ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए किसी भी प्रकार की कटौती की अनुमति नहीं होगी। आय की गणना करते समय केवल खरीद, देखिए यहाँ पर केवल खरीद की लागत को कटौती के रूप में अनुमति दी जाएगी, अन्य किसी भी चीज को नहीं। ये बहुत प्रमुख बात है, इस लाइन को एक दो बार आप लोग पढ़ लीजिएगा या सुन लीजिएगा। यदि वर्चुअल डिजिटल परिसंपत्ति उपहार के रूप में दी जाती है तो जिसको उपहार मिलता है उसको टैक्स चुकाना पड़ेगा। जैसे कि मानते हैं कि आ, हम हैं, हमने क्या किया, हमने हम आपसे बहुत खुश हो गए, बोले कि अरे बेटा तुम बहुत अच्छे पढ़ाई कर रहे हो, चलो पांच पांच को बिटकॉइन हम आपको दे देते हैं। तो पांच बिटकॉइन आपको मिले हैं, तो पांच बिटकॉइन को आपको हम एज अ गिफ्ट दिए हैं, एज अ उपहार दिए हैं। तो उपहार आपको मिला है तो टैक्स कौन पे करेगा? आप ही पे करेंगे जिसको उपहार मिला है। तो ये चीज है, तो यानी कि टैक्स पे करने की जिम्मेदारी किसकी होगी? आपकी होगी। अगर हम बात करें यहाँ पर जो वर्चुअल डिजिटल एसेट से संबंधित विज्ञापन का विनियमन है वो भी किया गया है। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 द्वारा अगर जो भी डिजिटल एसेट जो हैं इनको लेकर के किसी भी प्रकार का भ्रामक विज्ञापन एडवर्टाइजमेंट अगर कोई करता है तो भ्रामक विज्ञापन करने पर वो क्या है, दंडनीय अपराध माना जाएगा। भले ही वो व्यक्ति ऐसा बोले कि भैया हमको ये जानकारी नहीं थी कि इस प्रकार का विज्ञापन करने पर हमको सजा हो सकती है, तो ऐसा नहीं है कि आपको छोड़ दिया जाएगा इस, क्योंकि इसमें स्पेशली मेंशन कर दिया गया है यदि उन्हें विज्ञापन के बारे में पूर्व में पड़ताल नहीं की है तो भी दंडनीय माना जाएगा। यानी कि अगर उन्होंने विज्ञापन के बारे में पूर्व पड़ताल नहीं की है तो भी वो क्या माना जाएगा, दंडनीय माना जाएगा। वो पूछेंगे तुमने भैया पड़ताल क्यों नहीं करी, ऐसा विज्ञापन बनाए क्यों, बनाने से पहले आपको देखना चाहिए था भारत में किस प्रकार के नियम कानून हैं, तब आपको ये विज्ञापन बनाना चाहिए था। तो ये चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट बात आप लोग को देखने को मिलेगी। इसी तरह से अप्लाइड क्वेश्चन UPSC पूछता है। हमने आपसे बोला ना घोल करके पिला देंगे, बस आने की जिम्मेदारी आपकी है पढ़ाने की, और घोल के पिलाने की जिम्मेदारी हमारी है। तो आइएगा हर एक economics का हर एक चीज पढ़ाएंगे। इसी तरह से भारतीय विज्ञापन मानक परिषद द्वारा ASCI ने क्रिप्टो और नॉन फंजिबल टोकन के प्रचार एवं विज्ञापन के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा ASCI द्वारा सभी जो वर्चुअल डिजिटल एसेट हैं उत्पादों और सेवाओं में क्रिप्टो उत्पाद और NEFT के संबंध में डिस्क्लेमर अनिवार्य है। डिस्क्लेमर क्या होता है, जैसे हम भी आप लोगों को पढ़ाते हैं, जैसे हमारा हम आप लोगों को अभी प्रेजेंट टाइम में vision 365 पढ़ा रहे हैं, तो विजन हमारा ऑफिशियल चैनल नहीं है, विजन के साथ में हमारा कोई ऑफिशियली एग्रीमेंट नहीं हुआ है, इस वजह से नीचे हम डिस्क्लेमर डाल के रखते हैं, जिससे इन फ्यूचर है वो हमारा बचाव किया जा सके। तो डिस्क्लेमर एक एक सूचना डालनी पड़ती है कि भाई ये विजन है, हमारा ऑफिशियल चैनल नहीं है, हमने स्पेशली लिख दिया है, तो ये चीज़ है। इसी तरह से जो ये एडवर्टाइजमेंट किया जाएगा तो इसमें स्पेशली डिस्क्लेमर डालना अनिवार्य है, मैंडेटरी है, ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें A S A S C I एक स्वैच्छिक स्व विनियामक संगठन आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसकी स्थापना 1985 में इसकी स्थापना की गई थी। इसका उद्देश्य है कि विज्ञापन में स्व नियमन के माध्यम से भारतीय उपभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने के लिए इस संगठन की स्थापना की गई थी। देखिए, यह कानूनी रूप से गैर बाध्यकारी विज्ञापन संहिता और दिशा निर्देश जारी करता है। केबल टेलीविजन नेटवर्क नियम 2006 छह केबल सेवाओं द्वारा किए जाने वाले सभी विज्ञापनों के लिए ASCI संहिता के रूप में अनिवार्य होगा। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि गैर कर राजस्व, देखिए गवर्नमेंट होती है उसके राजस्व के कई सारे स्रोत होते हैं जिसमें टैक्स और नॉन टैक्स देखने को मिलेंगे। टैक्स टैक्स राजस्व वे होते हैं जो टैक्स के माध्यम से कलेक्शन किया जाता है, तो वो भी क्या है, एक स्रोत है पैसे का। दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा नॉन टैक्स। नॉन टैक्स क्या है, जो टैक्स के अलावा जो स्रोत होते हैं, जैसे कि कौन कौन से ऐसे स्रोत होते हैं, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इसमें मुख्य जैसे कि राज्य राज्य और रेलवे को केंद्र सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो ऋण देती है। अब उस ऋण पर उनको ब्याज मिलता है, उस ब्याज से उसकी क्या हो जाती है, आय हो जाती है। एक तो ये चीज देखने को मिलेगी। दूसरा, जो पब्लिक सेक्टर की कंपनीज हैं, जैसे कि एसबीआई क्या है, एक पब्लिक सेक्टर की कंपनी है, ओके। इसी तरह से बहुत सारी सरकार की कंपनियां चलती हैं, वो सरकार की कंपनियां भी लाभ या लाभांश के रूप में सरकार को पैसे देती हैं, वो भी एक नॉन टैक्स रेवेन्यू आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि बहुत सारी परिसंपत्ति हो गई, परिसंपत्ति का विमुद्रीकरण हो गया, विनिवेश हो गया, निजीकरण हो गया, तो इसके माध्यम से भी सरकार को पैसा मिलता है। जैसे उसने क्या किया, किसी भूमि को बेच दिया, विनिवेश कर दिया, डी इन्वेस्टमेंट कर दिया, निजीकरण कर दिया, प्राइवेटाइजेशन कर दिया, तो पैसा गवर्नमेंट को क्या मिलता है, पैसा मिलता है। तो वो भी क्या है, एक राजस्व का स्रोत देखने को मिलेगा। तो देखिए ये चीज है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो आप लोग देख सकते हैं परिसंपत्तियों के मुद्रीकरण के चरणों की अगर हम लोग बात करें तो इसमें देखिए जो चरण है, एक सेकेंड, अगर हम चरणों की बात करें तो इसमें देखिए पहला आप लोगों को देखने को मिलेगा कि राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये क्या करता है, जो सरकारी कंपनियां समाप्त होने वाली हैं या फिर बंद हो रही जो सरकारी कंपनियां होती हैं या फिर सार्वजनिक उपकरण होते हैं, उनकी भूमि को एकत्रित करने का काम इसका, इस निगम का आप लोगों को देखने को मिलेगा। फिर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि रणनीतिक निवेश पर वैकल्पिक तंत्र, देखिए इसको दो हज़ार में यह वैकल्पिक तंत्र है वो बनाया गया है। केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम के रणनीतिक विनिवेश पर निर्णय लेता है। ये देखिए रणनीतिक विनिवेश क्या होता है। रणनीतिक विनिवेश वह चीज होती है जिसमें कोई कंपनी होती है, सरकारी कंपनी होती है, उसमें जो शेयरधारिता है उसको कम किया जाता है, पचास परसेंट या उससे कम कर दिया जाता है, यानी कि पचास परसेंट तक या उससे अधिक की अधिक के जो शेयर होते हैं उस कंपनी के बेच दिए जाते हैं, उसी को बोलते हैं रणनीतिक विनिवेश। इससे क्या होता है, प्रबंधन होता है वो वो भी ट्रांसफर हो जाता है, प्रबंधन का भी ट्रांसफर हो जाता है, क्योंकि पचास परसेंट से कम अब हिस्सेदारी बची है तो वो, वो प्रबंधन भी अब किसी और को दिया जा सकता है। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। देखिए इस तंत्र में कौन-कौन होता है, तो इसमें इसमें सदस्य कौन-कौन होते हैं, तो वित्त मंत्री देखने को मिलेगा, इसी तरह से सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री और संबंधित प्रशासनिक विभाग का जो प्रतिनिधित्व करने वाले मंत्री होते हैं वो इसमें सदस्य के रूप में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। उसी तरह से अगर हम बात करें राष्ट्रीय राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसका लक्ष्य है छह लाख करोड़ रुपए मूल्य का मूल्य का जो परिसंपत्ति है उसका मुद्रीकरण करना, ओके, पैसे में कन्वर्ट करना। मुद्रीकरण का ही मतलब क्या है, मोनेटाइज करना, मुद्रीकरण करना, कैश कराना आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए हमारा मोबाइल है, अब हम इसका क्या करा दें, मुद्रीकरण करा दें, भैया कितने का लोगे, पाँच हजार को ही लगे, तो पाँच हजार हमने क्या कर लिया, इनको इन कैश में कर लिया। तो ये क्या है, मुद्रीकरण आप लोगों को देखने को मिलेगा एक तरह से। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि राज्य सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम का निजीकरण करना, मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट है उन स्टेट गवर्नमेंट में जो उद्यम है, मतलब उद्यम का मतलब क्या है, जो कंपनी है, पब्लिक सेक्टर की जो कंपनी है राज्यों की, उनका भी प्राइवेटाइजेशन करना, एक तरह से निजीकरण करना आप लोगों को देखने को मिलेगा कि देखिए वित्त वर्ष 2023 में गवर्नमेंट ने कहा है कि जो भी पैसा भैया कलेक्ट किया जाएगा आपके निजीकरण से शत प्रतिशत तुम ही को दे दिया जाएगा, शत प्रतिशत तुम ही को दे दिया जाएगा। इसका उद्देश्य है कि राज्यों के अंदर जो उनकी पब्लिक सेक्टर की कंपनियां हैं उनका निजीकरण करना, इसका उद्देश्य देखने को मिलेगा। देखिए अब यहाँ पर कुछ यहाँ पर शब्दावलियां दे रखी हैं, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा। पहली शब्दी शब्दावली है ट्विंस डिफिसिट, दोहरे दोहरे घाटे की समस्या। ट्विन डिफिसिट क्या होता है, जब किसी देश में चालू खाते का घाटा और राजकोषीय घाटा दोनों घाटे अगर देखे जाते हैं तो उसको बोलते हैं ट्विंस डिफिसिट बोलते हैं, ट्विंस डिफिसिट प्रॉब्लम बोलते हैं। यानी कि दो दो समस्याएं हैं, ट्विन समस्याएं हैं घाटे की। तो एक तो घाटा है चालू खाते का घाटा है और दूसरा क्या है, राजकोषीय घाटा है। ये दोनों घाटे जिस देश में होते हैं उसको बोलते हैं। आखिर ये चालू खाते का घाटा क्या होता है, तो हम आप लोगों को पढ़ाए थे भुगतान संतुलन। तो भुगतान संतुलन में हम आपको बताए थे कि दो तरह के खाते होते हैं, एक तो होता है चालू खाता, दूसरा होता है पूंजी खाता। चालू खाता जो होता है उसको हम दो पार्ट में डिवाइड किए थे, एक दृश्य और दूसरा अदृश्य। दृश्य में होता है जिसको हम छू सकते हैं, जिसमें वस्तुओं का व्यापार किया जाता है।
आयात निर्यात किया जाता है, तो उसके लेन देन को शामिल किया जाता है। ओके, चालू खाते में, चालू खाते के दृश्य में, ओके, जिसको हम व्यापार एक तरह से व्यापार चालू खाते के नाम से भी जानते हैं। और दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा इसी में होता है आदर्श। आदर्श में जैसे सेवाएं होती हैं उनका आदान प्रदान किया जाता है तो उससे कैश भी लेन देन किया जाता है तो उसको शामिल किया जाता है, या फिर किसी प्रकार का हस्तांतरण होता है, जैसे कि किसी ने किसी को गिफ्ट दे दिया, जो लाभांश आया है, ब्याज आया है, वो भी इसके अंतर्गत काउंट किया जाता है। तो यही क्या है, चालू खाते का घाटा आप लोगों को देखने को मिलेगा, चालू खाते का घाटा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी तरह से यानी कि जो चालू खाते में, यानी कि चालू खाते के अंतर्गत दृश्य और आदृश्य जो हैं वो हमारे देश में आए कम लेकिन चली जाए क्या ज्यादा मात्रा में, यानी कि पैसा भारत में कम आया है, चला गया है, ज्यादा चला गया है, किस रूप में, चालू खाते के रूप में। पूंजी खाता भूल जाइएगा, पूंजी खाता भूल जाइएगा। ओके, तो लास्ट लेक्चर आप लोगों को देखे होंगे तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे इस बात को। तो चालू खाते का घाटा है अगर कहीं पर, और साथ में ऊपर से राजकोषीय घाटा। आखिर राजकोषीय घाटा क्या होता है? सरकार का, सरकार के कुल आय और कुल व्यय के बीच का जो अंतर होता है, यानी कि व्यय ज्यादा हो गया, आय कम है, तो उसी, उसी में क्या हो जाता है, घाटा हो जाता है, उसी को हम बोलते हैं राजकोषीय घाटा बोलते हैं। सामान्यतः राजकोषीय घाटा निकालने के लिए जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, सरकार की कुल प्राप्तियां होती हैं उनमें से हम ऋण वाले हिस्से को उस वित्तीय वर्ष में लिया गया जो सरकार के द्वारा ऋण होता है उसको हम घटा देते हैं, तो बचता जो बचता है उसी को हम बोलते हैं राजकोषीय घाटा। क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि जो गवर्नमेंट है जिस वित्तीय वर्ष में ऋण लेती है उस ऋण वाले को भी सरकार के स्रोतों के अंतर्गत काउंट किया जाता है, राजस्व स्रोतों के अंतर्गत काउंट किया जाता है, वो पूंजी प्राप्तियों के अंतर्गत रखा जाता है। तो इस वजह से हमको आवश्यकता पड़ती है कि यहाँ पर रा, राजकोषीय घाटा निकालने के लिए कुल प्राप्तियों में से ब्याज वाले लिया गया ब्याज वाला हिस्सा होता है उस वित्तीय वर्ष में, उसको घटा देते हैं। समझ गए आप लोग? तो उसी को हम बोलते हैं राजकोषीय घाटा। समान शब्दों में आपको बताएं तो जैसे कि एक वित्तीय वर्ष में क्या हुआ, आप जैसे कि आपके लिए एक वित्तीय वर्ष में आपको मिला सौ रुपया, सौ रुपया मिला विभिन्न रूपों से, किसी ने दक्षिणा में दिया, किसी ने पॉकेट मनी के रूप में दिया, किसी को किताब उताब बची थी वो बेच करके आपने कमाया, तो सौ रुपये एक वित्तीय वर्ष में कमाया। लेकिन आपके खर्चे बड़े थे, दो दो तीन तीन ठो आप गर्लफ्रेंड रखते हैं तो खर्चे ज्यादा आपको देखने को मिलेंगे, कुछ दोस्तों के साथ में भी खर्चे हो जाते हैं चाय सुट्टा में, तो आप लोग देखने को मिलेगा। मानते हैं आपका एक साल में आपका एक सौ बीस रुपए खर्च हो गया, खर्च कितना हो गया एक सौ बीस रुपए, यानी कि आपका घाटा कितना हो गया बीस रुपए का, यानी कि बीस रुपए का आपने ज्यादा, आपने ज्यादा क्या खर्च कर दिया, यानी कि ये बीस रुपए क्या हो गया आपका घाटा हो गया। यही क्या है, राजकोषीय घाटा है समान शब्दों में। तो यही चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये, ये चीज है। तो देखिए ये न्यूज़ में क्यों है तो आप लोग देख सकते हैं, वित्त मंत्रालय ने अपनी मासिक आर्थिक समीक्षा में वस्तुओं की ऊंची कीमत, कीमतों और बड़े सब्सिडी बोझ के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था में दोहरे घाटे की समस्या के फिर से उभरने की, के प्रति सचेत किया है, इस वजह से ये न्यूज़ में है। देखिए, अगर हम लोग बात करें तो अगर हम बात करें कि भारत के अंदर जो प्राथमिक घाटा है और राजकोषीय घाटा है अपने अपने हल्के हल्के ट्रैक पर आ रहा है। अभी देखिए स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन हल्के हल्के अपने ट्रैक पर आ रहा है। ये अच्छी बात आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए आप लोग देख सकते हैं वित्तीय वर्ष अट्ठारह में जो प्राथमिक घाटा है वो जीरो दशमलव चार प्रतिशत, इसी तरह से उन्नीस में भी जीरो दशमलव चार प्रतिशत। देखिए बीस में आप लोगों के लिए राजकोषीय घाटा और राजस्व घाटा दोनों क्या हो गए थे, बढ़ गए थे। ये इसलिए ऐसा हुआ था क्योंकि आप जानते हैं ये पीरियड था, ये कोरोना का काल था, तो कोरोना में सरकार के खर्चे बढ़ते चले गए, लेकिन लोगों, लोग सब लोग घर पे बैठे हुए थे क्योंकि आर्थिक क्रियाएं नहीं हो रही थी। इस वजह से सरकार के पास, सरकार की प्राप्तियां तो कम हो गई लेकिन व्यय बढ़ता चला गया, तो इस वजह से सरकार को ज्यादा मात्रा में लोन वोन लेना पड़ गया, इस वजह से घाटा ज्यादा देखने को मिलेगा। तो घाटा क्या हो गया था, <clears throat> बढ़ गया था कोरोना काल में। तो इस वजह से अब देखिए फिर से क्या आने लगा है, हल, अपने अपने हल्के हल्के ट्रैक पर आने लगा है। हल्के हल्के कुछ सालों के बाद में फिर से ट्रैक पर आ जाएगा, क्योंकि अभी भी निवेश ज्यादा हो रहा है तो हल, हल्के हल्के ट्रैक पर आ जाएगा। आप लोग देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2023 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा 2.8 है वो प्राथमिक घाटा रहना आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से जो 6.4 है वो क्या है, राजकोषीय घाटा आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, तो चलिए ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए इसी तरह से एक नोडल एजेंसी डैशबोर्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा। नोडल एजेंसी डैशबोर्ड की अगर हम लोग बात करें, ये क्या है, एक तरह का डैशबोर्ड है वो लॉन्च किया गया है। क्या लॉन्च किया गया, एक तरह से डैशबोर्ड लॉन्च किया गया है। तो देखिए किसने लॉन्च किया है इसे, वित्त मंत्रालय ने, इसे वित्त मंत्रालय ने सार्वजनिक वित्त प्रबंधन प्रणाली का एक नोडल एजेंसी डैशबोर्ड लॉन्च किया है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना है। वित्त मंत्रालय ने जो एक नोडल एजेंसी के रूप में इसको लॉन्च किया है। तो इसका उद्देश्य सार्वजनिक वित्त में प्रौद्योगिकी के लाभ के प्रभावी लाभ को सुनिश्चित करना आप लोगों को देखने को मिलेगा। यह पहल पीएफएमएस जो आप लोगों को देखने को मिलेगी, पीएफएमएस सुधार का एक हिस्सा आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, देखिए 2021 में शुरू किया गया था इसे, यह विश्लेषण करने के लिए शुरू किया गया था कि केंद्र प्रायोजित, केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए धन कैसे जारी और वितरित किया जा रहा है, तो उसको ट्रैक करने के लिए, उसकी निगरानी करने के लिए इसको लॉन्च किया गया था। एक ये सॉफ्टवेयर आधारित एक एप्लीकेशन आप लोगों को देखने को मिलेगा जो वेब आधारित है। इसे लेखा महानियंत्रक कार्यालय ने विकसित और क्रियान्वित किया है। तो ये भी चीज आप लोग इसको ध्यान रख सकते हैं। अगर हम लोग बात करें तो देखिए यह सरकार को एक उच्चतम सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली की सुविधा प्रदान करने पर लक्षित है। अगर हम बात करें एस एन ए मॉडल जो है, तो एस एन ए मॉडल है, इसके तहत प्रत्येक राज्य के अंदर एक S N S N A account है वो वाणिज्यिक बैंक में खोला जाएगा और केंद्र प्रायोजित जितनी भी योजनाएं हैं उनका पैसा इसी अकाउंट में आएगा और यहीं से खर्च किया जाएगा, जिससे क्या होगा, जो पैसा कहाँ से आ रहा है कहाँ जा रहा है इसको अच्छे से ट्रैक किया जा सके, जिस वजह से इसकी अच्छे से निगरानी की जा सके, ट्रांसपेरेंसी को बढ़ाया जा सके। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी और कोई ऐसी रॉकेट साइंस वाली चीज़ नहीं है। आप लोगों को देखने को मिलेगा भारत के बाह्य ऋण पर एक स्थिति रिपोर्ट है, जो स्टेटस रिपोर्ट आप लोगों को देखने को मिलेगी वो रिलीज की गई है। देखिए अगर हम बात करें कि इस रिपोर्ट में आर्थिक मामलों के विभाग की विदेशी विदेशी ऋण प्रबंधन इकाई ने जारी किया है। 2021 की तुलना में अगर हम बात करें 2022 तक भारत का विदेशी ऋण two eight point two eight point two प्रतिशत बढ़ गया है। इस वजह से 620 बिलियन डॉलर जो ऋण है वो भारत के ऊपर हो गया है। ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी और इसमें सबसे बड़ा भाग है वो अमेरिकी डॉलर का आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए अगर हम बात करें सरकार है, सरकार जब खर्च करती है तो जो घाटा होता है, घाटे के भरपाई के लिए एक उपकरण के रूप में ऋण का भी यूज करती है, ऋण का भी उपयोग करती है। वो ऋण भी लेती है अपने घाटे की भरपाई के लिए, बहुत सारी चीजें करती है, उसमें एक ऋण भी लेती है। तो ऋण वो या तो भारत के अंदर से ही ले सकती है, जिसको बोलते हैं हम आंतरिक ऋण बोल सकते हैं। कुछ ऋण है वो दूसरे देशों से ले लेती है, जिसको हम बोलते हैं बाह्य ऋण। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा जो बाह्य ऋण है उसमें लगभग में पांच प्रतिशत के बराबर, यानी कि फोर पॉइंट नाइन प्रतिशत है वो हमारे बाह्य ऋण देता है, मतलब बाहर का ऋण है हमारे ऊपर। और मैक्सिमम जो आप लोगों को देखने को मिलेगा लगभग में पिचानवे प्रतिशत यानी कि ninety five point one percent आप लोग देखने को मिलेगा वो आंतरिक देयताएं हैं, मतलब आंतरिक ऋण आप भारत सरकार के ऊपर आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये चीज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और कोई इसमें ऐसी रॉकेट साइंस वाली चीज नहीं है। अगर हम बात करें टोबिन टैक्स, तो देखिए टोबिन टैक्स है, इसको कब लगाया जाता है? टोबिन टैक्स को तब लगाया जाता है जो सट्टेबाज होते हैं। तो सट्टेबाजों को रोकने के लिए टोबिन टैक्स लगाया जाता है। क्या होता है, जो आ, हमारी हमारा रुपया है ना, उसकी वैल्यू है वो अप डाउन होती रहती है और उसी अप डाउन का लाभ उठा करके लोग सट्टेबाजी कर लेते हैं। जैसे कि आप लोगों के लिए एग्जाम्पल बताएं, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा, अगर हम बात करें एक एक डॉलर एक डॉलर है, एक डॉलर है और ये मानते हैं भारत है, तो एक डॉलर है उसकी कीमत है किसी दिन किसी दिन उसकी कीमत है मानते हैं साठ रुपए है कीमत उसकी। कितनी रुपए है? साठ रुपए उसकी कीमत है। तो कोई व्यक्ति क्या कर दिया, एक डॉलर है वो भेज दिया भारत के अंदर, एक डॉलर भेज दिया। अब उसको क्या मिल गया? साठ रुपए मिल गए। ओके, क्या मिल गए? साठ रुपए मिल गए। अब क्या हुआ, यही डॉलर की कीमत है अब वो गिर गई, डॉलर की कीमत गिर गई और गिर करके कितनी हो गई, मानते हैं आधी हो गई, मतलब तीस रुपए हो गई डॉलर की कीमत। अब वो क्या करेगा, वो लाभ उठा लेगा, देखेगा अच्छा अच्छा अब डॉलर की कीमत गिर गई है, डॉलर की कीमत गिर गई है। अब वो क्या करेगा, अब ये एक डॉलर बराबर कितना है, तीस रुपए हो गया। इस समय क्या था, एक डॉलर बराबर कितना था, साठ रुपए था। तो <clears throat> इसके पास में तो साठ रुपए थे। अब देखिए अब एक डॉलर की कीमत कितनी हो गई, तीस रुपए हो गई। अब इसके पास में कितने हैं, साठ रुपए हैं। अब ये साठ रुपए क्या करेगा, निकाल लेगा। ये साठ रुपए क्या करेगा, निकाल लेगा। अब साठ रुपए के बदले उसको कितने मिलेंगे, दो डॉलर मिलेंगे। कितने डॉलर मिलेंगे, दो डॉलर मिलेंगे। यानी कि उसने क्या कर लिया, उसने लाभ कमा लिया। ये तो हमने आपको ऐसे एग्जाम्पल के लिए बताया। आप लोगों को देखने को मिलेगा सिर्फ एक रुपया ही डॉलर ऊपर नीचे जाता है तो ये ट्रेड होता है, ये मिलियंस में किया जाता है। एक मिलियन डॉलर उसने भेजा और फिर वो क्या करेगा, एक मिलियन डॉलर के बराबर फिर से उसको वापस मंगाएगा, तो उसको जो प्रॉफिट होता है वो हजारों करोड़ों में हो जाता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये तो हमने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर इतना तो एकदम रुपया नहीं गिरता है, मतलब ऐसे zero point five, zero point eight, एक रुपए, दो रुपए ऐसे कम ज्यादा भी होता है, तो वो उसका जो प्रॉफिट जाता है वो मिलियंस में जाता है, जाकर के करोड़ों में जाता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो गवर्नमेंट कहती है अच्छा अच्छा तुम्हें कितने का प्रॉफिट हो गया, बोले कि एक डॉलर का तुमको प्रॉफिट हो गया, एक डॉलर का तुमको प्रॉफिट हो गया। बोले कि रुको रुको बेटा, हम तुम्हें अभी अच्छे से बताते हैं, इस पर टैक्स दो। बोले कि कौन सा टैक्स दे, इस पर कौन सा टैक्स दे, तो वो गवर्नमेंट बोली इस पर टोबिन टैक्स दो। ऐसा करो तुम जीरो पॉइंट नौ डॉलर है उसको टैक्स के रूप में दे दो और जो शेष जीरो पॉइंट वन डॉलर बचा है वो तुम लेकर के मौज करो। यानी कि यहाँ पर सरकार ने क्या किया, जो ये सट्टेबाज थे इनको इनकी औकात दिखा दी। बोले कि बेटा हम तुमको बताते हैं, सट्टेबाजी करोगे तो तुम्हारे ऊपर टोबिन टैक्स लगा देंगे हम, और टोबिन टैक्स से हम क्या करते हैं, जो हमारी मुद्रा का आगमन और जो एक तरह से प्रभाव होता है विदेशी मुद्राओं का, उनको हम रोकते हैं, जिससे हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था है वो स्थिर बनी रहती है, हमारी अर्थव्यवस्था स्थिर बनी रहती है, हमारी वित्तीय व्यवस्था उसमें स्थिरता रहती है, उसमें ज्यादा उतार चढ़ाव नहीं आता है। तो ये चीज काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी को क्या बोलते हैं हम, हम इसी को बोलते हैं, हम इसी को बोलते हैं टोबिन टैक्स बोलते हैं। समझ गए आप लोग? तो देखिए आप लोग देख सकते हैं अल्पकालिक पूंजी मुद्रा लेन देन जो होता है वो बहुत ज्यादा अच्छा, ये नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये मुद्रा बाजार में अल्पकालिक सट्टेबाज हैं उनको हतोत्साहित करना इसका उद्देश्य देखने को मिलेगा। देखिए कुछ देश ऐसे हैं जहां पर जो ये टोबिन टैक्स है उनके राजस्व का ही स्रोत बन जाता है, राजस्व का स्रोत उन देशों में बन जाता है जहां पर अल्पकालिक पूंजी का लेन देन बहुत ज्यादा होता है, तो उनके राजस्व का एक हिस्सा बन जाता है यही। इसी तरह से हम लोगों को देखने को मिलेगा विंडफॉल टैक्स की अगर हम बात करें, विंडफॉल टैक्स क्या है?
ये एक प्रकार का ये भी कर देखने को मिलेगा, लेकिन एक कर होता है ये एक बार लगाया जाता है, एक बार की कर आप लोगों को देखने को मिलेगा। साथ में ये टैक्स तब लगाया जाता है जब अचानक अप्रत्याशित रूप से अचानक से कंपनियों को लाभ हो जाता है। अचानक से अप्रत्याशित जो लाभ होता है उस पर लगाया जाता है विंडफॉल टैक्स। जैसे रूस और यूक्रेन युद्ध के दौरान ये न्यूज में आ गया था, क्योंकि रूस और यूक्रेन युद्ध के दौरान तेल तेल और गैस जो थी, नेचुरल गैस थी, उसकी प्राइस थे वो एकाएक बढ़ गए। और जो कंपनियां होती हैं, तेल कंपनियां होती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मानते हैं कि यहाँ पर पहले तेल था वो सत्तर रुपए का तेल था, सत्तर रुपए प्रति लीटर तेल था, लेकिन जैसे ही युद्ध हुआ रूस और यूक्रेन के बीच में, तेल की कीमतें मानते हैं सौ रुपए के करीब में पहुंच गई। वैसे मतलब सौ रुपए के करीब में पेट्रोल अभी चल ही रहा है, नाइन्टी सेवन के में नॉर्मली पेट्रोल चल रहा है, प्रीमियम पेट्रोल एक सौ पाँच पाँच के करीब में चल रहा है। अलग अलग राज्यों में आगे पीछे आप लोग देखने को मिलेगा। हमारे राज्य में सत्तानवे सत्तानवे अट्ठानवे रुपए के आसपास में पेट्रोल चल रहा है। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि सौ रुपए हो गए तो अचानक से यहाँ पर तीस रुपए एक लीटर पर, सिर्फ एक लीटर पर मानते हैं तीस रुपए प्रॉफिट हो गया। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, आप लोग कहेंगे नहीं सत्तर रुपए नहीं था भैया, अस्सी अस्सी पचासी रुपए था तेल, <clears throat> तो मान लीजिए मान लीजिए आप लोग देखने को मिलेगा कि यहाँ पर तीस रुपए का क्या हो गया, अप्रत्याशित रूप से इनको लाभ हो गया एक लीटर पर। और ये जो कंपनियां होती हैं इनके पास में स्टोर बहुत ज्यादा होता है, पहले से ही इनके पास में तेल था, तो इन्होंने अप्रत्याशित रूप से हजारों करोड़ों का लाभ कमा लिया अचानक से। यही जो हजारों करोड़ का लाभ हुआ, इस पर क्या हुआ, गवर्नमेंट ने एक बार टैक्स लगा दिया, इसी को बोलते हैं विंडफॉल टैक्स बोलते हैं, और कोई रॉकेट साइंस वाली चीज नहीं है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए ये जो अनअपेक्षित और अप्रत्याशित रूप से जो लाभ होता है उसके ऊपर जो टैक्स लगाया जाता है उसी को विंडफॉल टैक्स बोलते हैं। और साथ में आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे एग्जांपल दिया रखा है कि घरेलू तेल की जो बढ़ती कीमतों को नियंत्रित करने और साथ में पेट्रोल की घरेलू अर्थव्यवस्था को पूरा करने के लिए ये लगाया जाता है, ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। तो जनहित से जुड़े उद्देश्यों के लिए इसकी वसूली की जाती है। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा इसी तरह से जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल। देखिए एक बार हम देख लेते हैं कि वीडियो रिकॉर्ड तो हो रही है, वरना हम पढ़ाई जा रहे पढ़ाई जा रहे, पता चला वीडियो रिकॉर्ड ही ना होती हो। चलिए वीडियो तो रिकॉर्ड हो रही है अच्छे से, तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए किधर गया, देखिए आप लोग देखने को मिलेगा गार, गार कानून है, काफी इंपॉर्टेंट है, जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल के नाम से जिसको हम जानते हैं। गार दुरुपयोग रोकने वाला एक आप लोगों को प्रावधान देखने को मिलेगा। देखिए ये गार क्या है, एक सरकार, एक कर अधिकारी इस प्रावधान का प्रयोग कर प्रयोग कर से बचने की अस्वीकार्य प्रथाओं को रोकने के लिए इसका उपयोग करता है। जैसे कि अगर हम गार की बात करें, गार को जब भारत में लागू क्यों किया गया? वोडाफोन और हच दो कंपनियां थी, बड़ी चंट कंपनियां थी। इन दोनों ने क्या किया, जैसे वोडाफोन ने हच को खरीदा तो हजारों करोड़ रुपए का चपत लगा दी इन्होंने, भारत सरकार के लिए चपत लगा दी, क्योंकि उन्होंने जो हमारे हमारे जो टैक्सेशन सिस्टम था उसमें कुछ जो हल्के फुल्के लूप होल थे, जो अस्पष्टता थी, उन्हीं का लाभ उठाते हुए उन्होंने क्या कर लिया, एक तरह से कर वंचन कर लिया, टैक्स देने से वो बच गई। तो गवर्नमेंट ने कहा अच्छा हम तुमको बताते हैं, हम लेकर के आते हैं गार। गार क्या करता है, इसी प्रकार की जो धोखाधड़ी होती है इसी को रोकने के लिए गार लाया जाता है। तो गार को भारत सरकार ने कहा हम हम लागू करेंगे इसको, भूतपूर्व रूप से लागू करेंगे, मतलब पहली की पहले की तारीख से लागू करेंगे। जिस दिन तुमने एग्रीमेंट का किया, जिस दिन तुमने खरीदा उसी दिन से हम इसको लागू करेंगे, उसके एक दिन पहले ही से हम लागू करेंगे। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। फिर बाद में इसको भूतपूर्व रूप से लागू नहीं किया गया था, क्योंकि बाद में समिति का गठन हुआ जिसने कहा था कि ऐसा ना किया जाए जिससे भारत की छवि पर एक नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं वो भारत में कार्य करने से बचेंगी, क्योंकि वो इससे आ, उनके अंदर एक तरह से असमंजस जैसी भावना उत्पन्न हो जाएगी, मतलब इनसिक्योरिटी आएगी, तो वो लोग भारत में नहीं रहेंगे, तो भारत को दीर्घकाल में काफी लॉस हो सकता है। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। इस वजह से बाद में इसको भूतपूर्व रूप से लागू नहीं किया गया। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा भारत में इसे पहली बार 2012 में उपयोग किया गया था। आयकर अधिनियम 1961 के तहत 1 अप्रैल 2017 को लागू हुआ था। इसका प्रभावी क्रियान्वयन इसी वर्ष से शुरू हुआ, यानी कि भूतपूर्व रूप से इसको लागू नहीं किया गया था। ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए अगर हम बात करें, यह अंतिम उपाय रूपी प्रावधान है, इसका प्रयोग गैर कानूनी प्रथाओं को रोकने के लिए भी किया जाता है जो कर कानूनों के उद्देश्यों को कमजोर करती हैं, कानूनों का अनुचित उपयोग और दुरुपयोग करती हैं, उनको रोकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। भारत में गार की शुरुआत से पहले इस तरह के लेन देन से निपटने के लिए एक व्यवस्था थी जिसको हम लोग सार के नाम से जानते हैं। गार की जगह पे था, क्या था, सार था। न्यायिक निर्णयों और ट्रांसफर प्राइसिंग विनियमित विनियमों सहित स्फेरिक एंटी अवॉइडेंस रूल आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें यहाँ पर टीडीएस की, ओके, जो टैक्स डिडक्ट डिडक्टिव एट सोर्स आप लोगों को देखने को मिलेगा, और सीबी सीबीडीटी जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो हमारा जो केंद्रीय कर बोर्ड आप प्रत्यक्ष कर बोर्ड आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम इसकी बात करें तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की अगर हम लोग बात करें ने व्यवसाय या पेशों में प्राप्त लाभों के संबंध में स्रोतों पर कटौती, देखिए स्रोतों पर कटौती के बारे में यहाँ पर एक नए दिशा निर्देश हैं वो जारी किए हैं, तो इस वजह से न्यूज में आ गया है। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा बजट वर्ष 2022-23।
ने आयकर अधिनियम में एक नई धारा जोड़ी है। कौन सी धारा जोड़ी है? एक सौ चौरानवे आर आप लोगों को एक नई धारा जोड़ी है इस आयकर अधिनियम आईटी अधिनियम में आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अनुसार यदि कोई व्यक्ति एक वर्ष में बीस हजार रुपए से अधिक का कोई अनुलाभ या परिउपलब्धि किसी को देता है, लाभ या फिर अनुलाभ या फिर परिउपलब्धि किसी व्यक्ति को देता है, तो उस पर दस प्रतिशत की दर से टीडीएस की कटौती होगी। देखिए ये चीज आप लोग देखने, यानी कि दस प्रतिशत की कटौती आप लोगों के लिए स्रोत पर ही कर ली जाएगी। जैसे हम क्या करते हैं, आपको बीस हजार रुपए या फिर उससे ज्यादा देते हैं, उससे कम देगा, उससे कम देगा तो नहीं लगेगा, उससे ज्यादा देगा तभी लगेगा। मानते हैं कि हमने कि, किसी को एक लाख रुपए दिया तो एक लाख में से एक लाख हम देंगे तो उसमें से दस परसेंट क्या कट जाएगा, टीडीएस। हम स्रोत पर ही क्या करेंगे, टीडीएस को काट लेंगे, यानी कि इसमें से दस परसेंट इसका कितना हो जाएगा, दस हजार रुपए। तो जो दस हजार रुपए है इसको काट लेंगे हम टैक्स के रूप में, मतलब टीडीएस के रूप में काट लेंगे, सरकार के पास चला जाएगा। शेष नब्बे हजार है वो उस व्यक्ति के पास चला जाएगा। ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें, सीबीडीटी ने स्पष्ट किया है कि धारा एक सौ चौरानवे आर अस्पतालों में कार्यरत रहने के दौरान, ये देखिए बहुत प्रमुख बात है, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं जिससे आप लोगों को दिखे। देखिए ए सीबीडीटी ने स्पष्ट कर दिया है कि अस्पतालों में कार्यरत रहने के दौरान के दौरान दवाओं के निःशुल्क नमूने प्राप्त करने वाले डॉक्टर डॉक्टर होते हैं ना, उनको कुछ दवाओं के सैंपल मिलते हैं जो फ्री में, मुफ्त में वो उनको प्रदान करते हैं। तो निःशुल्क नमूने निःशुल्क नमूने प्राप्त करने वाले डॉक्टरों के लिए अस्पताल में निःशुल्क नमूनों के वितरण पर भी ये लागू होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यानी कि जो निःशुल्क नमूने दिए जा रहे हैं उन पर भी ये टीडीएस लागू होगा, भले ही वो फ्री में दिए जा रहे हैं। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। अगर देखिए हम यहाँ पर बात करें कि संघ सरकार कर प्रोफाइल की जो संरचना है उसके बारे में बात करें तो देखिए जो जीएसटी देखने को मिलेगा तो उसका रोल है इसमें अट्ठाईस प्रतिशत देखने को मिलेगा। वहीं निगम कर है वो उसका रोल छब्बीस प्रतिशत देखने को मिलेगा। निजी आय पर जो कर लगता है उस पर छब्बीस प्रतिशत इसका रोल देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें संघीय उत्पाद शुल्क की तो बारह प्रतिशत इसका रोल है। इसी तरह से सीमा शुल्क है उसका आठ प्रतिशत रोल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये चीज देख लीजिए, कभी कभार पूछ लेता है, इंपॉर्टेंट चीजें काफी, आप लोग इसको बना लीजिएगा कहीं पर चार्ट वार्ट पर। अगर हम बात करें दोहरे कराधान से बचाव समझौते, जिसको dual taxation avoidance agreement DTAA के नाम से जानते हैं। <clears throat> देखिए ये क्या होता है, एक प्रकार का समझौता है, एक प्रकार का एग्रीमेंट है। जैसे क्या होता है, कभी कभार कभी कभार क्या होता है, दोहरा कर लग जाता है किसी आय पर। जैसे कि मानते हैं हम क्या है, भारत में रहते हैं, इंडिया में, कोई दूसरा देश है, मानते हैं वो फॉर एग्जांपल के लिए यूएसए है, आरजी सर ने सौ रुपए यहाँ पर कमाए और इस पर ये हमारी आय है, इस पर सरकार क्या ले लेगी, हमसे टैक्स ले लेगी। मानते हैं सरकार ने हमसे यहाँ पर टैक्स ले लिया, कितना भी टैक्स ले लिया, फॉर एग्जाम्पल के लिए दस रुपए टैक्स के रूप में काट लिए। अब यही पैसा हम, हो सकता है यूएसए वासी हो, हम कहाँ चले जाएं, यूएसए में ये लेकर के जाएंगे। अब ये सौ रुपए पर पहले ही टैक्स लग चुका है, इसी सौ रुपए पर यूएसए गवर्नमेंट भी टैक्स वसूल लेगी, यानी कि एक ही आय पर दो दो बार टैक्स लग रहा है। ओके, अब दो दो बार टैक्स लग रहा है, ये डुअल टैक्सेशन की समस्या उत्पन्न हो जाती है। तो इस वजह से ये देश है आपस में एग्रीमेंट कर लेते हैं, एग्रीमेंट करके बोलते हैं भैया एक ही आय है, इस व्यक्ति से एक ही जगह पर टैक्स की वसूली की जाए, तो वो इस प्रकार के मैकेनिज्म विकसित कर लेते हैं कि हाँ आप किस पर लेंगे, हम किस पर टैक्स लेंगे, लेकिन लेगा एक ही, वो चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो उस तरह से यहाँ पर टैक्स है वो एक ही बार लगता है। तो यही है डुअल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट देखने को मिलेगा और इसी का उपयोग आप लोगों को देखने को मिलेगा, विभिन्न कंपनियां हैं कर वंचन के लिए करती हैं। जिस जिस देश के जिस देश के साथ में बहुत सारे देश होते हैं वो डुअल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट करके रखते हैं, वो वहां पर अपना मुख्यालय या फिर सेल कंपनी खोल करके रख लेती हैं, जिससे वो कर देने से बच जाती है या फिर कम कर देना पड़ता है वो, वो वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें आयकर अपीलीय प्राधिकरण ने यह कहा है, डीएटी आप लोगों को देखने को मिलेगा, सॉरी टीए टीएटी आप लोगों को देखने को मिलेगा, आई टी ए टी आप लोगों को देखने को मिलेगा, ने कहा है कि गूगल गूगल इंडिया द्वारा गूगल की आयरलैंड जो इकाई है उसके लिए भुगतान किया है, तो ये जो भुगतान है ये रॉयल्टी नहीं है, इसलिए यह विद होल्डिंग टैक्स के अधीन नहीं आता है। विद होल्डिंग टैक्स क्या होता है, मतलब टैक्स को होल्ड कर लिया जाता है, रोक लिया जाता है, तो बोलते हैं bid with holding with holding tax उसी को बोलते हैं, तो उसके अंतर्गत नहीं आता है। देखिए रॉयल्टी क्या होती है, तो रॉयल्टी से तात्पर्य है उस भुगतान से जो किसी परिसंपत्ति के उपयोग करने के लिए जो परिसंपत्ति का मालिक होता है उसके लिए भुगतान किया जाता है, उसी को हम बोलते हैं रॉयल्टी बोलते हैं। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो रॉयल्टी है वो भारत में आय के अधीन कर के अधीन आप लोगों को देखने को मिलेगी। भारत के अंदर रॉयल्टी पर टैक्स लगता है, टैक्स के अधीन आता है। विद होल्डिंग टैक्स को रिटेंशन जो प्रतिधारक होता है, रिटेंस रिटेंशन टैक्स के रूप में भी माना जाता है। यह किराया हो गया, कमीशन हो गया, पेशेवर सेवाओं के लिए भुगतान करते समय कर को रोक कर रखने का करदाता का दायित्व आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, जैसे विद होल्डिंग टैक्स अभी हम आप लोगों को बताए हैं। अगर हम बात करें आईटी अधिनियम उन्नीस सौ पचानवे के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी अनिवासी व्यक्ति खाते में भुगतान करता है तो उसमें से कर का भुगतान करना उस व्यक्ति का दायित्व हो जाता है। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। अगर ऐसे भुगतान पर लागू कर की दर दोहरे कराधान से बचाव समझौते द्वारा निर्धारित की जाती है। DTAA भारत और किसी अन्य देश के बीच हस्ताक्षरित एक संधि आप लोग देखने को मिलेगी, जो अभी हम आप लोगों के लिए बचाए बताए थे सेम चीज। भारत ने 80 देशों के साथ में, 80 देशों से अधिक के साथ में यहाँ पर ये जो डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट है वो करके रखा है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप लोग देखने को मिलेगा निवासी लेकिन समान रूप से निवासी नहीं। देखिए निवासी और समान रूप से निवासी कौन नहीं कहलाएगा, मतलब ऐसा व्यक्ति जो 120 दिन से अधिक भारत में रहा है लेकिन 182 दिन से कम भारत के अंदर रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, निवासी लेकिन समान निवासी नहीं है वो। ओके, भारत में मौजूद अपनी परिसंपत्ति से 15 लाख रुपए या उससे अधिक अर्जित करता है तो वो इसके अंतर्गत आएगा। यह आयकर कानून के तहत आवासीय स्थिति की एक श्रेणी है जिसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा जो आर एन ओ आर एक ऐसे व्यक्ति को संदर्भित करता है जो समान निवासी के रूप में पात्र नहीं है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर ये दिया रखा है कि जो प्राधिक प्राधिकार पत्र का धारक प्रत्यक्ष या तीसरे पक्ष के माध्यम से निर्यात करता है वो इसके अंतर्गत आएगा। तो ये चीज है आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें यहाँ पर सूचना का स्वतः आदान प्रदान, तो देखिए जो स्विस बैंक है, बहुत सारे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी हैं, बहुत सारे जो पैसे वाले हैं, घपलेबाज हैं, नेता लोग हैं, वो क्या करते हैं, स्विस बैंक में अपना पैसा रखते हैं। स्विस बैंक के बारे में बहुत सुने होंगे। तो स्विस बैंक में पैसा रखते हैं तो सरकार ने क्या कहा है कि भैया जिन जिन का अकाउंट है स्विस बैंक में, सब जानकारी तुम हमको दे दो, तो हम अपनी जानकारी तुम्हारे साथ साझा करेंगे, तो अपनी जानकारी हमारे साथ साझा कर लो। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए स्विट्जरलैंड के केंद्रीय बैंक ने अपने वार्षिक आंकड़े जारी किए हैं। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं। वार्षिक आंकड़े जारी किए हैं। इन आंकड़ों के अनुसार स्विस बैंकों में भारतीय व्यक्तियों और कंपनियों द्वारा जमा किए गए धन 2021 में 14 वर्ष के उच्चतम स्तर पर पहुंच गया था। कर धोखाधड़ी एवं कर चोरी को रोकने के लिए स्विट्जरलैंड और भारत के मध्य 2018 में अठारह में कर मामलों से संबंधित सूचनाओं का एक स्वचालित आदान प्रदान समझौता है वो लागू हुआ है। तो ये अब ये जो जानकारियां हैं वो शेयर की जाती है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा। ए ई ओ आई कर अधिकारियों के बीच सूचना के पूर्व निर्धारित समुच्चय के स्वचालन आदान प्रदान आप लोग स्वचालित आदान प्रदान का प्रावधान है वो किया गया है इसके अंतर्गत। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। ओके, तो देखिए विस्तृत वित्तीय जानकारी प्रत्येक वर्ष उपलब्ध कराई जाती है इसके अंतर्गत। तो ये चीज हम लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये अब स्विस बैंक में नहीं, अब और कहीं पैसा रखा करेंगे, पैसा तो रखेंगे भाई ये लोग। तो अगर हम बात करें यहाँ पर बैंकिंग सिस्टम, बैंकिंग सिस्टम भी बहुत महत्वपूर्ण है आप लोगों के एग्जाम के लिए। अगर हम बात करें यहाँ पर सहकारी बैंक के, तो देखिए शहरी सहकारी बैंक के अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स जो होती हैं क्या होती हैं, तो सबसे पहले सहकारी का मतलब क्या होता है? सहकारी का मतलब होता है सब आकर के मिल करके काम करते हैं। जैसे क्लब है, यहाँ पर सब मिल करके आकर के काम करते हैं, ओके, एक इनिशिएटिव लिए रखे, तो ये भी क्या है, एक, एक प्रकार का कोऑपरेशन ही है। इसी तरह से हम लोग मिल करके एक बैंक की स्थापना कर लें, हम ही ग्राहक हैं और ग्राहक ही उसके क्या हो सकते हैं, स्वामी हो सकते हैं। हम मिलकर के एक बैंक की स्थापना कर लें, फिर हम अन्य लोगों के लिए सुविधा भी दें, तो ऐसी बैंक को हम क्या बोलते हैं, सहकारी बैंक बोलते हैं। और ये कहाँ खोली गई होगी, शहर में खोली गई होगी, तो इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे, शहरी सहकारी बैंक बोलेंगे, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स बोलेंगे। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो देखिए वर्तमान में इसको क्या किया गया है, जो अर्बन सहकारी बैंकें हैं तो इनके लिए चार चरणों में विभाजित कर दिया गया है, tier one, tier two, tier four में विभाजित कर दिया गया है। तो कुछ सिफारिशें हैं वो लागू की गई हैं, इसीलिए ये न्यूज में आ गया। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। इस सुर्खियों में इसलिए है, आरबीआई ने शहरी सहकारी बैंकों की वित्तीय स्थिति को मजबूत करने के लिए गठित एक विशेष समिति, जो आप लोगों को इस समिति का नाम आप लोगों को ध्यान रखना है कि एनएस विश्वनाथन पैनल आप लोग देखने को मिलेगा। तो जो विश्वनाथन पैनल है वो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स की स्थिति में सुधार करने के लिए गठित किया गया था। इसने अपनी सिफारिश दी और इन्हीं सिफारिशों को लागू करने के लिए आरबीआई ने दिशा निर्देश जारी किए हैं, तो इस वजह से न्यूज में आ गया। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि सिफारिशों के आधार पर जो यूसीबीएस के विनियामकीय ढांचे को संशोधित किया गया है, तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें संशोधित ढांचे की बात करें तो संशोधित ढांचे के अंतर्गत जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स देखने को मिलेगी, इनकी वित्तीय स्थिति को मजबूत करने के लिए विभेदित विनियामकी जो ढांचा था वो पहले दो स्तरीय था, अब उस दो स्तरीय को बदल के चार स्तरीय कर दिया गया, चार स्तरीय विनियामकीय ढांचे में परिवर्तित कर दिया गया। चार स्तरीय से मतलब क्या है, tier one, tier two, tier three. तो देखिए टीयर वन में मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ, आप लोग देखने को मिलेगा टीयर वन में कौन सी बैंकें आएंगी, तो टीयर वन में बेसहका-, बेशहरी सहकारी बैंकें आएंगी जो 100 करोड़ रुपए तक की जमा राशि प्राप्त करती है। इसी तरह से टीयर टू में वो आएंगे जो 100 करोड़ से 1000 करोड़ तक की जमा राशि प्राप्त करेंगे। इसी तरह से टीयर थ्री में 1000 से 10,000 के बीच में जो जमा राशि प्राप्त करेंगे और 10,000 से ज्यादा जो प्राप्त करेंगे उन्हें टीयर फोर में रखा जाएगा, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो देखिए इस तरह से इन्हें क्या करा जाएगा, चार टीयर्स में, चार भागों में, चार श्रेणियों में डिवाइड किया जाएगा। अगर हम बात करें कि भारत के वित्तीय लचीलेपन को मजबूत करने के लिए, बैंकों के वित्तीय लचीलेपन को मजबूत करने के लिए एक ही जिले में संचालित टीयर वन, तो टीयर वन का मतलब क्या है, जो 100 करोड़ रुपए तक जमा राशि प्राप्त कर सकते हैं। टीयर वन की न्यूनतम वर्थ 2 करोड़ रुपए होनी चाहिए, आप लोगों को देखने को मिलेगा।
ओके, तो वो सौ करोड़ तक का क्या कर सकती हैं, सौ करोड़ रुपए तक का जमा राशि, मैक्सिमम जमा राशि प्राप्त कर सकती हैं, उससे ज़्यादा प्राप्त नहीं कर सकती हैं, उससे कम कर सकती हैं, ज़्यादा नहीं कर सकती। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा टीयर वन की जो ये बैंकें हैं उनकी न्यूनतम वर्थ जो है, नेट वर्थ आप लोगों को देखने को मिले, न्यूनतम नेट वर्थ है दो करोड़ रुपए होनी चाहिए। और अन्य के लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा यही जो न्यूनतम नेट वर्थ है पाँच करोड़ रुपए होनी चाहिए। अगर हम बात करें जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं तो भारत में उपयुक्त उपयुक्त न्यूनतम नेटवर्थ के मानदंडों को पूरा नहीं करती हैं, उन्हें चरणबद्ध रूप से लागू करना होगा, प्राप्त करना होगा। तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें सहकारी बैंकों की, तो सहकारी बैंकें हैं उन्हें हम दो भागों में बांट करके देख सकते हैं। एक शहरों में खोली जाती हैं, दूसरी ग्रामीण क्षेत्रों में खोली जाती हैं। शहरों में खोली जाती है उनको हम शहरी सहकारी बोलते हैं, गाँव में खोली जाती है उनको ग्रामीण सहकारी बैंक बोलते हैं। तो आप लोगों को शहरों में खोली जाती हैं वो अनुसूचित हो सकती हैं और आप लोगों को गैर अनुसूचित भी देखने को मिलेगी, मतलब रजिस्टर्ड भी हो सकती हैं, नॉन रजिस्टर्ड भी हो सकती हैं। रजिस्टर्ड होती हैं वो एक राज्य में या कई राज्यों में कार्य कर सकती हैं। उसी तरह से गैर अनुसूचित बैंक भी हैं, वो भी एक राज्य में या कई राज्यों में कार्य कर सकती हैं। इसी तरह से ग्रामीण क्षेत्रों की अगर बात करें, ये अल्पकालिक और दीर्घकालिक में बांटा जाता है। इसमें देखिए राज्य सहकारी बैंक, जिला सहकारी बैंक, जिला सहकारी केंद्रीय बैंक और प्राथमिक कृषि ऋण समितियां हैं वो आती हैं। इसी तरह से ये भी आपको सेम देखने को मिलेंगी। तो देखिए यही चीज है और कोई इसमें रॉकेट साइंस वाली चीज नहीं दे रखी है। मैराथन क्लास ज्वाइन करिएगा, बहुत अच्छे से आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर कराएंगे। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जोखिम भारित परिसंपत्तियों की तुलना में पूंजी अनुपात आप लोगों को देखने को मिलेगा। टीयर टीयर वन की जो बैंकें हैं ना, उनके लिए कितना रखना पड़ेगा, नौ प्रतिशत। ये देखिए जोखिम भारित परिसंपत्तियां क्या होती हैं, जिनमें जोखिम होता है। मानते हैं सौ रुपए की जो परिसंपत्ति है उसमें इन बैंकों का क्या है, जोखिम है, मतलब जोखिम भारित है, तो इसका नौ प्रतिशत मतलब नौ रुपए क्या रखना होगा, अलग निकाल के रखना होगा सी आर ए आर के रूप में। ओके, तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, मतलब capital to risk weightage asset ratio के नाम से इसको जानते हैं। देखिए और वहीं टीयर टू और टीयर टू से लेकर के tier two, tier three, tier four की जो बैंकें हैं इनके लिए बारह प्रतिशत है, बारह प्रतिशत के बराबर है वो सी आर ए आर, मतलब capital to risk weightage asset ratio आप लोगों को देखने को मिलेगा, मतलब अलग से हटा करके इतना रुपए रखना पड़ेगा। और कोई रॉकेट साइंस नहीं है, यानी कि नौ प्रतिशत है टीयर वन के लिए और बारह प्रतिशत है टीयर टू से लेकर के टीयर फोर तक के लिए ये दिशा निर्देश हैं। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेंगी। अगर हम यहाँ पर बात करें टीयर वन से लेकर के, सॉरी टीयर टू से लेकर के टीयर फोर के जो शहरी सहकारी बैंक हैं, जो वर्तमान में आर डब्ल्यू ए के बारह प्रतिशत के संशोधित सी आर ए आर मानदंडों को पूरा नहीं करते हैं, उन्हें चरणबद्ध तरीके से इसको पूरा करना होगा। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। आखिर देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि आर्थिक रूप से मजबूत और सुप्रबंधित, जो सुप्रबंधित इन बैंकों को दर्जा दिया जाएगा। तो ऐसी कौन सी सहकारी, शहरी सहकारी बैंकें होंगी जिन्हें आर्थिक रूप से मजबूत और सुप्रतिबंधित जो है उसका दर्जा दिया जाएगा, जिसको हम शॉर्ट में एफ एस डब्ल्यू ए के नाम से जानते हैं, मतलब फाइनेंशियली साउंड और वेल मैनेज्ड FSWMA का दर्जा दिया जाएगा। तो किनको दिया जाएगा? जो भैया अच्छी होंगी, स्वस्थ होंगी। तो कैसे पता चलेगा? तो देखिए ऐसी सहकारी बैंकें जो एक तीन प्रतिशत से अधिक का, तीन प्रतिशत से अधिक का निबल निबल एनपीए नहीं होना चाहिए। देखिए जो एनपीए क्या होता है, non performing asset. Non performing asset जैसे जो बैंकें हैं वो ऋण देती हैं तो ऋण पर मिलता है ब्याज मिलता है, वही उनकी क्या होती है, आय होती है। लेकिन क्या हो, <laughs> बदकिस्मती से ऐसे व्यक्ति को वो ऋण दे दे जो क्या लिख ले, दो नंबर ही लिख ले, वो ना ही ब्याज दे, ना ही ब्याज दे और ना ही ना ही मूलधन की वापसी करे। अगर वो नब्बे दिनों तक ऐसा ऋण जिस पर नब्बे दिनों तक ना ही ब्याज प्राप्त होता है ना ही मूलधन प्राप्त होता है, यानी कि किसी भी प्रकार का रिटर्न नहीं मिलता है, तो उस परिसंपत्ति को गैर निष्पा गैर निष्पादनकारी परिसंपत्ति के अंतर्गत रखते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट के अंतर्गत रखते हैं। इसी को शॉर्ट में एनपीए बोलते हैं। यानी कि तीन प्रतिशत से अधिक का एनपीए नहीं होना चाहिए। पिछले वित्तीय वर्ष के दौरान सीआरआर और एसएलआर जो कैश पर रिजर्व रेशियो देखने को मिलेगा और साथ में एसएलआर जो वैधानिक तरलता अनुपात होता है, इसके मानदंड हैं, उसके पालन में उन्होंने चूक ना की हो। सीआरआर एसएलआर क्या होता है बाद में आप लोग बताया जाएगा। सीआरआर क्या होता है, कुल जमा राशि का एक निश्चित हिस्सा होता है जो बैंक के आरबीआई के पास में नगद रूप में रखती है। एसएलआर एक वह हिस्सा होता है जो कुल जमा राशि का एक निश्चित हिस्सा होता है जो बैंक अपने पास ही अलग हटा करके रखती है, उसको उसका वो उपयोग नहीं करती है, लेकिन जो ये हिस्सा है उसे वो सोने के रूप में, प्रतिभूतियों के रूप में या फिर नगद रूप में रख सकती हैं, उसको एसएलआर बोलते हैं। और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पर आंतरिक प्रबंधन, आंतरिक प्रबंधन नियंत्रण प्रणाली मजबूत होनी चाहिए। देखिए आंतरिक प्रबंधन प्रणाली है वो उनकी क्या होनी चाहिए, मजबूत होनी चाहिए, और बोर्ड में कम से कम दो पेशेवर निर्देशक भी होने चाहिए। और साथ में आप लोग देखने को मिलेगा कि उन बैंकों में कोर बैंकिंग सॉल्यूशन लागू होना चाहिए। कोर बैंकिंग सॉल्यूशन एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें एक बैंक दूसरी बैंक से क्या होती है, जुड़ी रहती है, ब्रॉडबैंड के माध्यम से या इंटरनेट के माध्यम से क्या होती है, जुड़ी रहती है। जिसमें हम क्या है, जैसे हमारा अकाउंट है वो लखनऊ में है और हम चाहते हैं दिल्ली में जाकर के सुविधा लेना चाहते हैं, तो हम वो सुविधा ले सकते हैं उस ब्रांच से भी, यानी कि हर ब्रांच क्या होती है, इंटरकनेक्टेड होती है। तो ये चीज़ इसी को बोलते हैं कोर बैंकिंग सोल्यूशन। तो अगर ये फैसिलिटी, ये सारी व्यवस्थाएं और ये सारे मापदंड अगर किसी ने पूरे किए हैं तो हम उस बैंक के लिए एफ एस डब्ल्यू एम की श्रेणी में रखेंगे। तो ये चीज है। तो किस पर लागू होगा? तो यह ढांचा सभी प्राथमिक सहकारी बैंकों पर लागू होगा। तो देखिए यहाँ पर ये कुछ अंतर दिया रखा है, जैसे कि यू यूसीबीएस आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हैं। इसी तरह से यूनिवर्सल जो आप लोगों को बैंक्स देखने को मिलेंगे और स्मॉल फाइनेंस बैंक देखने को मिलेंगे और इधर आरआरबीस दे रखी हैं, मतलब आरआरबीस रीजनल रूरल बैंक आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है पूंजी पर्याप्तता की बात करें तो पूंजी पर्याप्तता है वो सहकारी बैंकों के लिए यहाँ पर बेसल वन मानदंडों के तहत पूंजी को बनाए रखने का आधार केवल ऋण जोखिम होना चाहिए, तो बेसल वन है मानदंड इस पर लागू होंगे। और अगर हम बात करें यूनिवर्सल बैंक की और साथ में जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है, इनके ऊपर बेसल इस बेसल थर्ड और बेसल इधर सेकंड आप लोग देखने को मिलेगा। और जो आरआरबीस हैं क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है, उनके ऊपर बेसल वन के मानदंड लागू होंगे। तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेंगी, बहुत ज़्यादा डीप में आप लोगों को नहीं जाना। इसी तरह से अगर इनको अपने नए ब्रांच खोलनी हो, ओके, और नए ब्रांच खोलनी हो या फिर इनके लिए एक तरह से एक्सटेंशन काउंटर है वो नए खोलने हो, तो इसके लिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो सहकारी बैंकें हैं इनके लिए ऐसे अर्बन सहकारी बैंक है जो एफ एस डब्ल्यू एम, मतलब जो अभी हम इस जो अभी हमने बात की थी, अगर वो कैटेगरी जो फुलफिल करती है उनके लिए हम एफ एस डब्ल्यू एम की श्रेणी में रखते हैं। ओके, तो मानदंडों को पूरा कर, करते हैं उन्हें स्वचालित मार्ग के तहत नई ब्रांच खोलने की अनुमति होगी। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जो अर्बन सॉरी यूनिवर्सल जो बैंक हैं उनके लिए स्वचालित अनुमोदन मार्ग के तहत लेकिन शर्तों के अधीन नई ब्रांच खोलने का अनुमति होगी। मतलब उनको क्या लेनी होगी यहाँ पर, शर्तें कुछ होंगी, उन शर्तों के अधीन शर्तों के अधीन नई ब्रांचेस खोल सकते हैं। इसी तरह से स्मॉल फाइनेंस बैंक है वो भी क्या है, सेम आप लोगों को यही चीज देखने को मिलेगी। और आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो आरआरबी से उनके लिए भी सेम चीज देखने को मिलेगी, यानी कि इन तीनों के लिए क्या है सेम चीज है, कुछ शर्तों के तहत वो नई ब्रांचेस खोल सकती हैं और ये क्या है स्वचालित मार्ग से ही नई ब्रांच खोल सकती हैं। इसी तरह से अगर हम बात करें यहाँ पर संचालन के क्षेत्र का विस्तार करने की, देखिए अगर वो संचालन के क्षेत्र का विस्तार करना चाहती है तो पूर्व अनुमोदन मार्ग के तहत वो अपने क्षेत्र का विस्तार कर सकती हैं। ओके, जैसे वो एक एक राज्य से दूसरे राज्य में अपना विस्तार करना चाहती है, ओके, तो वो क्या करेंगी, पहले पूर्व अनुमोदन लेंगे फिर आप लोगों को देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें इन दोनों बैंकों की बात करें तो यहाँ पर ये पहले से ही लागू है, ये लागू नहीं है क्योंकि ये एक तरह से पूरे देश में ही ये होती हैं, तो इस वजह से ये कॉन्सेप्ट ही इधर लागू नहीं होता है। तो देखिए संचालन का क्षेत्र पूरे देश में फैला हुआ है, इस वजह से ये बात ही नहीं उठती है। अगर हम बात करें आरआरबी से, इनका संचालन क्षेत्र है वो निर्धारित पहले से ही किया होता है, तो वो चीज़ आप लोगों को आरआरबी की देखने को मिली क्योंकि ये ग्रामीण क्षेत्रों में खोली जाती है। इसी तरह से अगर हम बात करें ये जो प्राथमिकता वाले क्षेत्र में ये ऋण देती हैं, तो जो सहकारी बैंकें हैं ये पचहत्तर प्रतिशत यानी कि कुल ऋण जो देती है उसका पचहत्तर प्रतिशत देंगी। ओके, इकतीस मार्च 2024 तक जो है पचहत्तर प्रतिशत है वो हासिल किया जाना है। अगर हम बात करें जो यूनिवर्सल बैंक है उनके लिए चालीस प्रतिशत की कैटेगरी लागू होती है, और वहीं अगर हम स्मॉल फाइनेंस बैंक की बैंक की बात करें उनके लिए पचहत्तर प्रतिशत, आर आर बी से उनके लिए भी पचहत्तर प्रतिशत, मतलब जितना ऋण देती हैं उसमें से पचहत्तर प्रतिशत है वो प्राइ, प्राइमरी सेक्टर में जाना चाहिए, मतलब प्रायोरिटी सेक्टर में जाना चाहिए। ओके, तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। यहाँ पर ये देखिए ये दिया रखा है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए हम लोग थोड़ा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आप लोग देखने को मिलेगा कि पंजीकरण जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स मुख्य रूप से सहकारी समितियों के रूप में पंजीकृत होते हैं, इन्हें संबंधित राज्य के संबंधित राज्य के राज्य सहकारी सोसाइटी अधिनियम के प्रावधानों के तहत पंजीकृत किया जाता है। इनके संचालन का क्षेत्र किसी राज्य की सीमा से आगे तक हो सकता है, फैला हो सकता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए बहुराज्य सहकारी समितियां हैं, 2000 सहकारी समिति अधिनियम 2002 के तहत ये पंजीकृत होती हैं, जो मल्टी स्टेट में कार्य करती है, मतलब एक से ज्यादा राज्यों में जो शहरी सहकारी बैंक के कार्य करती हैं उनका रजिस्ट्रेशन पंजीकरण है वो बहुराज्यीय multi state cooperative society act के अंतर्गत किया जाता है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना है। इसी तरह से अगर हम बात करें जो ये शहरी सहकारी बैंकें होती हैं, इनका विनियमन विनियमन आरबीआई और केंद्र या राज्य सरकारों के द्वारा किया जाता है। हालांकि लघु सहकारी बैंकों का विनियमन नाबार्ड के द्वारा और राज्य सरकारों के द्वारा किया जाता है। अगर हम बात करें ए आरबीआई के दो कानूनों और अर्थात बैंकिंग विनियमन अधिनियम और साथ में बैंकिंग कानून है, इन दोनों के द्वारा ये अधिनियमित विनियमित होती हैं। शहरी और बहु राज्य सहकारी बैंकें आरबीआई की सीधी निगरानी में होती हैं, ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेंगी। इन पर दोहरा नियंत्रण आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं, यूनिवर्सल बैंक होती हैं और जो स्मॉल फाइनेंस बैंक होती हैं, आरआरबीस होती हैं, इन सभी के लिए विनियामकीय ढांचा अलग अलग आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरह से अगर हम बात करें क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की बात करें, आरआरबीस की बात करें, तो आरआरबीस की जो स्थापना है ग्रामीण क्षेत्रों में वित्तीय समावेशन के लक्ष्य को पूरा करने के लिए आरआरबीस की स्थापना का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया गया था कि प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में कृषि क्षेत्र में संस्थागत ऋण को कैसे बढ़ाया जा सके, तो उसके लिए आरआरबीस की स्थापना की गई और इसीलिए पचहत्तर प्रतिशत कुल ऋण देती है उसका पचहत्तर प्रतिशत ऋण है वो निश्चित किया गया कि वो प्राइमरी सेक्टर में ही दे, लेकिन ये उससे भी ज्यादा लगभग में अस्सी, इक्यासी, बयासी, पिचासी परसेंट तक है वो प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में ऋण देती हैं और आरबीआई अपने ऋण का अकेले साठ प्रतिशत है वो कृषि क्षेत्र में देती है। तो बहुत बड़ी बात है, इनकी बहुत बड़ी भूमिका है क्षेत्रीय विकास के लिए, वो ग्रामीण विकास में इनकी बहुत प्रमुख भूमिका देखने को मिलेगी, क्योंकि साहूकारों के चंगुल से बाहर निकालने में इनकी बहुत बड़ी भूमिका है। लेकिन ये घाटे में चलती हैं।
क्योंकि प्राथमिकता वाले क्षेत्र हैं बेचारे, किसान है, कहाँ से इतना पैसा दे। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि अगर हम बात करें आरआरबीज की बात करें तो यहाँ पर भारत सरकार की इसमें हिस्सेदारी पचास प्रतिशत, यानी कि अगर आरआरबीज की स्थापना करनी है तो पचास प्रतिशत हिस्सेदारी भारत सरकार की होगी, और जिस राज्य में स्थापित की जानी है तो उस राज्य की पंद्रह प्रतिशत हिस्सेदारी होगी इसकी स्थापना में जो भी पैसा लगेगा, और साथ में जो बैंक प्रायोजित करेगी, मानते हैं एसबीआई बैंक इसको प्रायोजित कर रही है तो पैंतीस प्रतिशत पैसा वो लगाएगी। मानते हैं बैंक की स्थापना के लिए फॉर एग्जाम्पल के लिए सौ रुपए की आवश्यकता पड़ेगी तो पचास रुपए मोदी जी देंगे, और उत्तर प्रदेश में की जानी है तो पंद्रह रुपया है वो योगी जी देंगे, और एसबीआई है वो पैंतीस रुपया देगी। इस तरह से सौ रुपये इकट्ठा करके एक आरआरबी की स्थापना कर दी जाएगी। एक एग्जाम्पल हम आप लोगों के लिए दिए, तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर देखिए हम बात करें यहाँ पर ये न्यूज़ में क्यों है, तो न्यूज़ में इसलिए है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने Indian association, Indian bank association से यह कहा है कि आरआरबीज को वित्तीय रूप से संधारणीय बनाने में सहायता करे। इसी तरह से इसीलिए लगभग में साढ़े मतलब ग्यारह करोड़ के करीब में जो ग्यारह हजार करोड़ के करीब में जो पैसा है वो देने की बात की गई है, मतलब सहायता देने की बात की गई है आरआरबीज के लिए। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लगभग में ग्यारह हजार करोड़ रुपए है वो पूंजी उपलब्ध कराने की बात की गई है आरआरबीज के लिए। इसमें से जो हिस्सेदारी आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस और तेईस के दौरान ये जो पैसा है ये इनके, इनके लिए पूंजी है उपलब्ध कराई जाएगी। इसमें से लगभग में साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए है वो भारत सरकार देगी, और साथ में शेष जो रुपए बचा हुआ है वो राज्य सरकारें और साथ में जो प्रायोजक बैंकें हैं जो भी प्रायोजित करती होंगी वो मिलकर के पूरा करेंगी। अगर हम बात करें आर आर बीस के बारे में तो देखिए आर आर बीस हैं जो नरसिम्हा वर्किंग ग्रुप है नाइनटीन, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, नाइनटीन सेवेंटी फाइव में इर्गी सिफारिश पर आर आर बीस की स्थापना है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी और इसकी स्थापना एक अध्यादेश जारी करके की गई। बाद में एक, एक अधिनियम है वो पारित किया गया। तो आप लोगों को देखने को मिलेगा एक अधिनियम है नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में एक अधिनियम पारित किया गया, तो इनको फिर वैधानिक दर्जा इधर मिल गया था। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो देखिए ये चीज है आप लोगों को देखने को मिलेगी, एक ग्रामीण क्षेत्रों में ऋण सुविधा है उनको बढ़ाने के लिए स्थापित की गई थी, तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगी। वहीं अगर हम नाबार्ड की बात करें, देखिए नाबार्ड क्या है, ये एक पुनर्वित्तीय संस्थान देखने को मिलेगा। देखिए जो, जो संस्थान होते हैं जो ऋण उपलब्ध कराते हैं जैसे आरआरबी, तो उनकी सहायता के लिए कोई कार्य तो करेगा, तो ये नाबार्ड है ना, ये पुनर्वित्तीय संस्थान के रूप में कार्य करता है, मतलब ये पैसा उपलब्ध कराता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा इसकी जो सिफारिश है, इसकी स्थापना की सिफारिश नाइनटीन सेवेंटी नाइन में बी शिव रामन समिति द्वारा की गई थी। इस समिति का गठन कृषि और ग्रामीण विकास के लिए संस्थागत ऋण की व्यवस्था की समीक्षा करने के लिए किया गया था। अगर हम यहाँ पर बात करें इसकी स्थापना वर्ष की, तो संसद ने एक अधिनियम के माध्यम से 1982 में एक विकास बैंक के रूप में इसकी स्थापना की और भारत सरकार की 100% इसमें स्वामित्व देखने को मिलेगा, 100% इसकी हिस्सेदारी भारत सरकार की है। अगर हम कार्य की बात करें तो अभी हम आपको बताएं पुनर्वित्तीय संस्थान के रूप में, वित्त पोषण के रूप में, योजना और निगरानी और पर्यवेक्षण करने का ये कार्य करता है और आर्थिक आर्थिक प्रोत्साहन और विकास और पुनर्वित्तीय संस्थान के रूप में कार्य करता है। मिशन की अगर हम बात करें तो आप लोग ये मिशन देख सकते हैं। इसका मुख्य मिशन संधारणीय एवं समानता पर आधारित के आधारित कृषि और ग्रामीण विकास को बढ़ावा देना। नाबार्ड अपना यह मिशन वित्तीय और गैर वित्तीय उपायों और नवाचार और प्रौद्योगिकी एवं संस्थागत विकास के माध्यम से पूरा करता है। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। देखिए अगर हम बात करें आरआरबी के उद्देश्य की, जो आरआरबी रीजनल रूरल बैंक हैं, तो लघु और सीमांत जो किसान हैं, खेतीहर मजदूर आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनके पास खेत वेत नहीं है, मजदूर हैं, तो ऐसे जो ग्रामीण लोग हैं और साथ में अर्ध शहरी क्षेत्रों में पर्याप्त बैंकिंग बैंकिंग और साथ में ऋण सुविधा उपलब्ध कराना इसका मुख्य उद्देश्य देखने को मिलेगा, जो हम आप लोगों को बताए हैं। ओके, जो हम आप लोगों के लिए बताए हैं। देखिए अगर हम बात करें, एक सेकंड में इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ। देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा कि यहाँ पर इन बैंकों द्वारा इन बैंकों द्वारा निम्नलिखित अन्य सुविधाएं भी प्रदान की जाती हैं। तो देखिए जो पैरा बैंकिंग सुविधाएं हैं वो आरआरबी प्रदान करती है। पैरा बैंकिंग सुविधाएं क्या होती है, जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा जमा राशि उसी तो करती करती है, ऋण विण तो उपलब्ध कराती है। पैरा बैंकिंग सुविधाएं बे सुविधाएं होती हैं, जैसे बैंकों के द्वारा बहुत सारी फैसिलिटी दी जाती है, जैसे कि लॉकर की बहुत ज्यादा आपकी पत्नी है एकदम गहना ही गहना, नौ लख का हार खरीद के रखेंगी दो चार ठो, तो इतना गहना वहना कहाँ रखेंगे, चोर आ गया सब ले चला गया, तो तो लॉकर की सुविधा, तो ये आरआरबी से ये लॉकर की सुविधा प्रदान करती है। यहाँ पर जाकर के आप अपना गहना वहना रख सकते हैं। साथ में डेबिट और क्रेडिट कार्ड है उसकी फैसिलिटी, मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी, इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी, यूपीआई की फैसिलिटी, ये फैसिलिटी उपलब्ध कराती है। देखिए शहरी सरकारी कार्यों का निष्पादन भी करती है, सरकारी कार्यों का निष्पादन करती है। इसका मतलब है कि नरेगा के जो श्रमिक है उनका वेतन आना है, कोई पेंशन आनी है, छात्रवृत्ति आनी है, मतलब जो भी चीजें हैं तो वो सारी की सारी किसमें आती है, इसमें निष्पादित की जाती है। तो ये भी उद्देश्य देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें यहाँ पर विशेषताओं की, ये क्षेत्रीय आधारित और ग्रामीण विकास के लिए समर्पित बैंकें हैं। इनमें ग्राहक अनुभव के मामले में सहकारी बैंकों और वित्त संसाधनों को जुटाने के मामले में वाणिज्यिक बैंकों की विशेषताएं शामिल आप लोगों को इसमें देखने को मिलेंगी, तो उनकी भी विशेषताएं हैं। अगर हम बात करें देखिए इसके महत्व की बात करें तो देखिए आरआरबी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलेगा। आरआरबी इसका जो महत्व है, ये बैंक के प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रों के लिए निर्धारित 75% की जगह 81% ऋण है वो उपलब्ध कराती हैं। इसके अतिरिक्त इस इनके द्वारा प्रदान कुल ऋण में कृषि ऋण की जो हिस्सेदारी है वो साठ प्रतिशत है, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। इस कारण इनकी भूमिका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि साहूकारों के चंगुल से निकालने के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। साहूकार एक हज़ार रुपए दे देता था और बदले में दस हज़ार रुपए बदले में ले लेता था, फिर भी कहता था अब अभी तुम्हारे ऊपर एक हज़ार रुपए बकाया है, और उससे बेगारी कराता रहता था, उससे अपने घर का सारा काम कराता था, और वो एक हज़ार रुपए वो थे वो पूरी जिंदगी वो उतार नहीं पाता था वो व्यक्ति। तो देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा एक कमजोर वर्गों विशेषकर लघु विशेषकर लघु और सीमांत किसानों को साहूकारों से बचाने के लिए संस्थागत ऋण है वो प्रदान करता है। वित्तीय समावेशन का जो लक्ष्य है उसको बढ़ावा देता है। सभी लोगों को बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ना क्या है, वित्तीय समावेशन के अंतर्गत आता है। साथ में देखिए जो बैंकिंग सुविधाएं हैं उसमें विश्वास बढ़ाता है और साथ में लोगों के जो ग्रामीण लोग हैं उनमें बचत की प्रवृत्ति को बढ़ावा देता है। साथ में देखिए आप लोग देखने को मिलेगा जो शहरी सहकारी समितियां होती हैं और स्वयं सहायता ग्रुप्स होते हैं उनके लिए वित्त वित्त है वो प्रदान करता है, मतलब जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप होते हैं, और ग्रामीण क्षेत्रों जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें रोजगार भी उपलब्ध कराता है। तो ये बहुत सारे बहुत सारे इसके इनिशिएटिव देखने को मिलेंगे। अगर हम बात करें प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रों क्षेत्र को उधारी की अगर हम लोग बात करें तो देखिए इसमें कौन कौन से आते हैं, जैसे प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में जैसे कृषि हो गया, एमएसएमई हो गया, इसके अलावा आप लोगों के लिए निर्यात ऋण देखने को मिलेगा, शिक्षा देखने को मिलेगा, आवास देखने को मिलेगा, सामाजिक संरचना के लिए ऋण दिया जाता है, या फिर नवीकरणीय ऊर्जा, कमजोर वर्ग, अन्य अन्य के लिए दिया जाता है। ये सब क्या है, प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में शामिल किया जाता है। अगर हम बात करें प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में, इनमें कुछ में नए जोड़े गए थे। कौन कौन से नए जोड़े गए थे, एक आप लोगों के लिए देखने को मिलेगा जैसे नवीकरणीय नवीकरणीय ऊर्जा के लिए अगर ऋण दिया जाता है तो वो प्राथमिकता वाले क्षेत्र में काउंट किया जाएगा, इसे नया ऐड किया गया है, जो आप लोगों के लिए यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। देखिए नवीकरणीय ऊर्जा, तो देखिए ये इसको नया ऐड किया गया, तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है। दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा मध्यम आकार की औद्योगिक इकाइयां होती हैं, जो मध्यम आकार की मीडियम आकार की जो औद्योगिक इकाइयां होती हैं इनके लिए भी लोन दिया जाता है। औद्योगिक इकाइयां होती हैं इनके लिए ऋण दिया जाता है, ये भी प्राथमिकता वाले क्षेत्र में आता है। पहले सूक्ष्म और लघु थे, सूक्ष्म और जो लघु देखने को मिलेंगे वही शामिल किए जाते थे, लेकिन अब उसके साथ में मध्यम आकार की भी औद्योगिक इकाई। इससे पहले क्या था, इससे पहले सिर्फ सूक्ष्म एवं लघु, सूक्ष्म एवं लघु आकार की जो औद्योगिक इकाइयां थी, औद्योगिक इकाइयां थी, तो इन्हीं इकाइयों को सिर्फ शामिल किया जाता था। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। इसके अलावा तीसरा सामाजिक बुनियादी, सामाजिक बुनियादी इसको भी नया जोड़ा गया है, जो आप लोगों के लिए पीछे भी आपने देखा, इसको भी नया, ये पहले नहीं था, इसको बाद में जोड़ा गया। इसके अलावा प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट जो खोले जाते हैं उनके अंतर्गत ओवरड्राफ्ट अधिवृक्क की जो सुविधा दी जाती है, पांच हजार रुपए ओवरड्राफ्ट की सुविधा दी जाती है, वो पैसा भी प्राइमरी प्रायोरिटी सेक्टर में ही काउंट किया जाएगा। तो ये चीज आप लोगों को चार चीजें हैं, पीएम जन खाता जो आप लोगों को देखने को मिलेगा उसमें जो ओवरड्राफ्ट दिया जाता है, अधिशेष दिया जाता है, वो भी काउंट किया जाता है। तो इनके लिए ऐड किया गया था, तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। और यहाँ पर ऐसी इधर कोई चीज़ नहीं दे रही है। अगर हम बात करें आरआरबीज के समक्ष समस्याओं की, तो आरआरबीज के समक्ष बहुत सारी समस्याएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। देखिए रिटर्न ऑन एसेट है वो आप लोगों को कम देखने को मिलेगा, क्योंकि ये प्राथमिकता वाले क्षेत्रों में ऋण ज़्यादा देती है, इन क्षेत्रों में ऋण के डूबने की संभावनाएं ज़्यादा रहती हैं, तो इस वजह से आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये घाटे में चली जाती हैं बेचारी। तो और साथ में यहाँ पर लोग हैं वो कम पैसा रखते हैं और ऊपर से इनको घाटा भी ज़्यादा होता है, तो बहुत सारी समस्याएं आप लोगों को देखने को मिलेंगी। साथ में पर्याप्त मात्रा में इनके पास में पूंजी भी नहीं है, पूंजी के लिए संघर्ष करती हैं, इसी कारण से ये ऋण देने के लिए दूसरे जो वाणिज्यिक बैंकें हैं उनसे जाकर के ऋण लेती हैं, फिर ये ऋण देती है, तो ऋण की ऋण की दर और ज़्यादा बढ़ जाती है, जिस कारण आप लोगों को देखने को मिलेगा ऋण की दर और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो एक तो वैसे ही एक ऐसे लोगों को एक ऋण दे रही है जो कमजोर हैं, ऊपर से ब्याज की दरें ऊपर से ज़्यादा हैं, और इस वजह से ऋण अदायगी और ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगी, उसमें ज़्यादा चूक चूक होने लगती है। तो ये बहुत सारी ऐसी इसमें चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा कि गैर बैंकिंग वित्तीय company, non banking finance company जो एन एनबीएफसी होती है, मतलब ये पूर्णतः बैंक नहीं होती हैं, लेकिन ये भी वित्तीय सुविधाएं प्रदान करती हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं उन्हीं को हम बोलते हैं non banking finance company NBFC के रूप में जानते हैं। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है कि राज्य के के कानून एनबीएफसी पर लागू नहीं होंगे। इस मामले में राज्य के कानूनों की जगह आरबीआई अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस ही मान्य होगा एनबीएफसी के ऊपर। ये इसलिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, गला मेरा थोड़ा सा सूख गया है, एक सेकंड रुकिएगा। चलिए हम लोग देखते हैं आगे का टॉपिक। देखिए अगर हम एनबीएफसीज की बात करें तो जो एनबीएफसीज हैं, एनबीएफसीज कंपनी अधिनियम के तहत कंपनी अधिनियम के तहत पंजीकृत संस्थाएं हैं, यानी कि एक कंपनी अधिनियम जो है उसके तहत ये पंजीकृत होती हैं। ये बैंकों के समान ही ऋण और अग्रिम जैसी वित्तीय सेवाएं प्रदान करती हैं तथा शेयर और बॉन्ड की खरीद कर सकती हैं, परंतु इनके पास बैंकिंग लाइसेंस नहीं होती हैं। हालांकि उनकी गतिविधियां बैंकों के समान है, लेकिन कुछ मामलों में एनबीएफसी बैंकों से कुछ अलग होती हैं।
ये देखिए बैंकों जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये एक क्लासिफिकेशन किया गया है। जैसे कि आप लोगों को देखने को मिलेगा कि एनबीएफसी बेस लेयर या फिर जिसको आधार स्तर बोलते हैं, इसी तरह से मिडिल लेयर देखने को मिलेगा, अपर लेयर देखने को मिलेगा, टॉप लेयर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, जैसे हमने अभी देखा था, जैसे अभी हमने देखा था जो शहरी सहकारी बैंक हैं उनको भी डिवाइड किया गया है, इसी तरह से इनको भी डिवाइड किया गया। इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। देखिए अगर हम बात करें, ये कुछ अंतर हैं जो इनको अलग बनाता है जो नॉर्मली बैंक होते हैं, वाणिज्यिक बैंक होते हैं उनसे। देखिए ये मांग जमा के रूप में, मांग जमा होता है। देखिए जो हम पैसा रखते हैं जा करके वो दो रूपों में रखते हैं, एक तो मांग जमा के रूप में रखते हैं, दूसरा रखते हैं फिक्स अकाउंट के रूप में रखते हैं जाकर के, जिसको सावधि देयता बोलते हैं। ओके, तो देखिए मांग देयता जो होती है उसके रूप में, डिमांड डिपॉजिट के रूप में ये प्राप्त नहीं कर सकती पैसे। ओके, यानी कि आप करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट जाकर के यहाँ पर नहीं खुला सकते, फिक्स अकाउंट आप लोगों को खुलाना पड़ेगा, ये फिर रिकरिंग अकाउंट होता है वो आप लोगों को खुलाना पड़ेगा जाकर के। ये ये भुगतान और निपटान प्रणाली का हिस्सा नहीं है, ये स्वयं पर आहरित चेक जारी नहीं कर सकती हैं। एनबीएफसी इसमें जमा राशि पर जमाकर्ता को जो बीमा जमा सुविधा है वो प्रदान नहीं होती है। बहुत महत्वपूर्ण बात आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इस रूप में वो अलग हैं। अगर हम बात करें मुख्य रूप से एनबीएफसी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा विनियमित और शासित होती हैं। हालांकि कुछ एनबीएफसी को भारतीय प्रतिभूति विनियमन बोर्ड, भारतीय विनियम विनियामक विकास प्राधिकरण जो आप लोगों के लिए इरडा आप लोगों के लिए देखने को मिलेगा, नेशनल हाउसिंग बैंक आदि भी विनियमित करते हैं। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी द्वारा उधार देने और डिस्क्लोजर के दिशा निर्देशों को सख्त कर दिया है। इस वजह से न्यूज में आगे आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये दिशा निर्देश आर आरबीआई के स्केल आधारित विनियमों पर निर्मित किए गए हैं। इन विनियमों में एनबीएफसी को तीन स्तरों में विभाजित किया गया है, जैसे ऊपर आप लोगों के लिए अभी हम दिखाई थे। अगर हम बात करें दिशा निर्देशों की बात करें तो किसी भी संस्था में ऊपरी स्तर की जो एनबीएफसी हैं तो कुल एक्सपोजर जो ऋण जो आप लोगों को देखने को मिलेगा एक्सपोजर उनके पूंजी आधार के 20 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। हालांकि बोर्ड 5% अतिरिक्त की स्वीकृति है वो प्रदान कर सकता है, अनुमति दे सकता है, लेकिन वैसे आप लोगों को देखने को मिलेगा 20% की लिमिटेशन है। हालांकि अब संरच अब संरचना वित्तीय कम, वित्त कंपनियों के मामले में एक संस्था के लिए जो एक्सपोजर है उसकी सीमा 30% तक आप लोगों को देखने को मिलेगी। यहाँ पर परस्पर समृद्ध संस्थाओं के समूहों के लिए ऊपरी स्तर की जो एनबीएफसीज हैं उनके लिए जो एक्सपोजर है वो 25% तक सीमित आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। उसी तरह से देखिए यहाँ पर जो अवसंरचना वाली हैं उनके लिए 35% देखिए वही 5-5% बढ़ा दिया है। यहाँ पर 20% से कितना कर दिया है 25%, यहाँ 30% से 5% बढ़ा करके 35% कर दिया है, और कुछ ऐसा नहीं है। आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये किसमें बोला गया है कि देखिए जब तक बोर्ड मंजूरी ना दे तब तक मध्यम और ऊपरी स्तर की जो एनबीएफसी है वो निर्देशकों, जो आप लोगों को देखने को मिलेगा निर्देशकों या फिर निर्देशकों के रिश्तेदारों के लिए 5 करोड़ से अधिक का लोन नहीं देंगी। ओके, जो मतलब निर्देशक है, सीईओ देखने को मिलेगा या फिर उनके जो रिश्तेदार हैं उनके लिए 5 करोड़ से ज्यादा का लोन नहीं दिया जाएगा। कब तक? जब तक बोर्ड मंजूरी ना दे दे। ओके, रियल एस्टेट क्षेत्रों को तभी उधारी दी जा सकती है जब उधार लेने वाली संस्था ने अपनी परियोजना के लिए सरकार या अन्य कानूनी संस्थाओं से पूर्व अनुमति ले रखी हो, तभी ये दिया जा सकता है, अन्यथा नहीं दिया जा सकता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा निधि नियम 2014 संशोधन। केंद्र सरकार ने निधि कंपनियों की संख्या में व्यापक व्यापक वृद्धि के मद्देनजर निधि नियम 2014 में संशोधन किए हैं। तो चलिए ये चीज हम लोग देख लेते हैं क्या है। देखिए अगर हम बात करें प्रमुख जो पॉइंट्स की अगर हम लोग बात करें तो इन संशोधनों का उद्देश्य इन कंपनियों के शासन में सुधार करना और जनता के हितों की रक्षा करना शामिल आप लोगों को देखने को मिलेगा। जैसे दस लाख रुपए दस लाख रुपए की शेयर पूंजी के साथ निधि के रूप में स्थापित किसी सार्वजनिक कंपनियों को सबसे पहले स्वयं को केंद्र सरकार से निधि कंपनी के रूप में घोषित करवाना होगा। ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। साथ ही इससे पहले किसी कंपनी को ऐसी घोषणा करवाने की आवश्यकता नहीं थी। कंपनी ने प्रोमोटर्स और निर्देशक को नियम नियमों में निर्धारित मानदंडों को पूरा करने के लिए कहा है कि भाई आपको ये मानदंड पूरे करने होंगे। अगर हम बात करें निधि कंपनी के बारे में कि ये निधि कंपनियां क्या होती हैं, भाई क्या होती है निधि कंपनी? ये गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के समान ही होती हैं। एक निधि कंपनी का गठन उनके सदस्यों से धन उधार लेने और उधार देने के लिए किया जाता है। आप लोगों को देखने को मिलेगा यह अपने सदस्यों के बीच बीच ये सदस्यों के बीच बचत की आदतों को विकसित करती हैं। यह परस्पर लाभों के सिद्धांतों पर कार्य करती हैं। आप लोगों को देखने को मिलेगा इसे आरबीआई से लाइसेंस प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन कंपनी अधिनियम के तहत अनुमोदन की आवश्यकता होती है। कारपोरेट कार्य मंत्रालय इसके परिचालन संबंधी मामलों को नियंत्रित करता है। आरबीआई को इसकी जमा स्वीकारने वाली गतिविधियों हेतु निर्देश जारी करने की शक्ति आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसे chit fund, hire hire purchase purchase financing और आप लोगों को लीजिंग फाइनेंस और साथ में इंश्योरेंस सिक्योरिटीज से जुड़े व्यवसाय करने की अनुमति नहीं देखने को मिलेगी। मतलब इस प्रकार के जो इस प्रकार के जो व्यवसाय होते हैं, इस प्रकार के व्यवसाय करने की इसको अनुमति नहीं होती है। यह अपने सदस्यों के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति से ना तो नगद जमा स्वीकार कर सकती है, ना ही किसी अन्य व्यक्ति को उधार दे सकती है। ये बहुत प्रमुख बात है, ये बहुत ज्यादा प्रमुख बात है। ये चीज आप लोग ध्यान रखनी है कि सदस्यों के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति से ना तो नगद है वो स्वीकार करती है और ना ही उधार है वो देती है। निधि कंपनियों में केवल व्यक्तिगत सदस्यों को ही शामिल होने की अनुमति होती है। ओके, ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो आप लोगों को देखने को मिलेगा, एफ एस आई बी आप लोगों को देखने को मिलेगा। देखिए पहले 2016 में यहाँ पर बी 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 यानी कि बैंक बोर्ड ब्यूरो की स्थापना की गई थी। बैंक बोर्ड ब्यूरो है वो बैंकों के अंदर उच्च स्तर के जो पद होते हैं उन पर नियुक्ति करता था। अब उसके स्थान पर एफ एस आई बी को लाया गया है, क्योंकि देखिए जो बैंक बोर्ड ब्यूरो था इसका कार्य क्षेत्र सिर्फ बैंकों तक ही सीमित था। अब देखिए जो एफ एस आई बी है इसको इसलिए लाया गया है ताकि जो अन्य वित्तीय संस्थान है उन पर भी उच्च पदों पर नियुक्ति ये कर सकता है, क्योंकि बैंक बोर्ड ब्यूरो सिर्फ बैंकों तक सीमित था। लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा ये है, ये बैंकों के उच्च पदाधिकारी हो गए, इसके अलावा एन बी एफ सी हो गए उनके उच्च पदाधिकारी हो गए, या फिर जो बीमा कंपनियां हैं उनके उच्च पदाधिकारी हो गए, इनकी भी अब ये नियुक्ति कर सकता है। इस वजह से बैंक बोर्ड ब्यूरो को समाप्त करके अब किसको लाया गया है आप लोगों को देखने को मिलेगा एफ एस आई बी को लाया गया है। चलिए हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले बैंक बोर्ड ब्यूरो के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। बैंक बोर्ड ब्यूरो जिसको मिशन इंद्रधनुष के अंतर्गत भी हम आप लोगों को पढ़ाई थे, जिसमें बी फॉर क्या था कि बी फॉर क्या था आप लोगों को देखने को मिलेगा, बैंक बोर्ड ब्यूरो की स्थापना करने की बात की गई थी। देखिए अगर हम बात करें बैंक बोर्ड ब्यूरो का गठन 2016 में एक स्वायत्त निकाय के रूप में किया गया था। इसके लिए केंद्र ने राष्ट्रीयकृत बैंक बैंक योजना 1980 में संशोधन किया था। इसे बैंक बोर्ड ब्यूरो की संरचना और कार्यों के लिए एक कानूनी ढांचा प्रदान किया गया था। अगर हम बात करें पीजे नायक समिति, जो पीजे नायक समिति है उसके द्वारा बैंक बोर्ड ब्यूरो की स्थापना की सिफारिश की गई थी। यह समिति भारत के सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के मुद्दों को सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के मुद्दों को हल कर, कर हल कर करने के तरीके निर्धारित करने के लिए गठित की गई थी। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें उद्देश्यों की, इसकी स्थापना पब्लिक सेक्टर बैंक के गवर्नेंस में सुधार लाने के उद्देश्य से की गई थी। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये ही क्या करती है, मतलब जो पब्लिक सेक्टर बैंक के जो प्रमुख होते हैं उनके चयन का कार्य करती थी। तो ये चीज़ है, ये दायित्व है, इसको सौंपा गया था। तो देखिए मिशन इंद्रधनुष में भी जो है उसमें भी इसकी बात की गई थी जो अभी हम आप लोगों के लिए बताई हैं, और कुछ ऐसी इसमें विशेष बात नहीं है। अगर हम बात करें देखिए यहाँ पर सुर्खियों में क्यों है, तो सुर्खियों में इसीलिए है जो हम अभी आप लोगों को बताए थे, वित्तीय सेवा संस्थाओं में ए, मतलब जो वित्तीय सेवा संस्थाएं हैं, विभिन्न संस्थाएं हैं, उनमें उच्च पदों पर नियुक्ति के लिए अब इसकी स्थापना की जा रही है। किसके स्थान पर? बैंक बोर्ड ब्यूरो के स्थान पर। अगर हम बात करें एफ एस आई बी की बात करें तो इसकी स्थापना वित्त मंत्रालय के वित्तीय सेवा विभाग के अंतर्गत की गई है। इसकी स्थापना निम्नलिखित उद्देश्यों से की गई है, जैसे कि वित्तीय सेवा संस्थान अभी तक क्या थे, उसमें सिर्फ पब्लिक सेक्टर की बैंकें थी, बैंक बोर्ड ब्यूरो के अंतर्गत। इसके अंतर्गत जैसे पब्लिक सेक्टर की बैंकें, जो सार्वजनिक क्षेत्र के बीमा करता आप लोगों को देखने को मिलेंगे, और जो वित्तीय संस्थान हैं उनके लिए भी उच्च पदों पर अभी नियुक्ति कर सकती है। तो देखिए जो पूर्णकालिक निर्देशक होते हैं, पूर्णकालिक निर्देशक होते हैं, गैर कार्यकारी जो अध्यक्ष होते हैं, तो उनके रूप में जो नियुक्ति की सिफारिश है उसके लिए इसकी स्थापना की गई। समझ गए आप लोग। इन संस्थाओं में कार्मिक प्रबंधन से संबंधित कुछ अन्य मामलों पर सलाह देना भी शामिल है। साथ में सार्वजनिक क्षेत्र के वित्तीय संस्थाओं में कॉरपोरेट प्रशासन में उत्कृष्टता को बढ़ाना भी इसके उद्देश्यों में शामिल देखने को मिलेगा। देखिए अगर इसके कार्यों की बात करें तो कार्य तो आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि उच्च पदाधिकारी हैं जो निर्देशक हैं बैंकों के या फिर जो भी संस्थाएं हैं उनमें उनकी नियुक्ति, साथ में उनका स्थानांतरण, ट्रांसफर या फिर उनका कार्यकाल है उसमें विस्तार करना, इसके संबंध में सरकार को सिफारिश देना इसका क्या है, कार्य है। अगर हम बात करें तो देखिए जो भी ये क्षेत्र हैं, इन क्षेत्रों में बोर्ड स्तर पर आवश्यक प्रबंधन संरचना पर सरकार को सलाह देना, तो प्रबंधन स्तर पर सलाह देना भी इसमें शामिल है। और साथ में आप लोगों को देखने को मिलेगा जो भी ये वित्तीय संस्थान हैं इनमें प्रदर्शन से संबंधित डेटा बैंकों का निर्माण करना भी इसमें शामिल आप लोग देखने को मिलेगा। साथ में जो आचार संहिता होती है उसको लागू करने के संबंध में सलाह देना सरकार को, और आप लोगों को देखने को मिलेगा व्यापार रणनीति को विकसित करने और पूंजी जुटाने के संदर्भ में भी सलाह देना, आप लोगों के लिए योजना बनाना, योजना तैयार करना, ये चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम इसकी संरचना की बात करें तो इसमें कौन होगा, तो इसमें अध्यक्ष को केंद्र सरकार के द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा, मतलब नामित किया जाएगा। कौन नामित करेगा? केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाएगा। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाएगा।
देखिए किस व्यक्ति के लिए अध्यक्ष के रूप में नामित किया जाएगा? जिस व्यक्ति को बैंकिंग क्षेत्र या फिर नियामक संस्था से सेवानिवृत्त कोई अधिकारी हो, ऐसे व्यक्ति को, या फिर वित्तीय क्षेत्र का पर्याप्त ज्ञान रखने वाला कोई प्रतिष्ठित व्यवसायी हो, या फिर आप लोग देखने को मिलेगा बैंक और वित्तीय क्षेत्र में उसे कम से कम 25 साल का अनुभव हो, ऐसे व्यक्ति को अध्यक्ष सरकार है, केंद्र सरकार है, वो नॉमिनेट कर सकती है, नामित कर सकती है। ये चीज आप लोग देखने को मिलेगा। देखिए इसमें पदेन अध्यक्ष भी होंगे, तो पदेन अध्यक्ष आप लोगों को देखने को मिलेगा वित्त सेवा विभाग का सचिव होगा, सार्वजनिक उद्यम विभाग का सचिव होगा, और साथ में आप लोगों को जो इडरा है उसका भी अध्यक्ष आप लोगों को देखने को मिलेगा। आरबीआई का जो डिप्टी गवर्नर है वो भी इसमें आप लोगों के लिए पदेन अध्यक्ष देखने को मिलेगा, पदन पदेन सदस्य के रूप में देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें सदस्य की, अगर हम बात करें तो देखिए इसमें अंशकालिक और गैर सरकारी भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। देखिए इन्हें तीन व्यक्तियों को केंद्र सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाएगा जो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक या फिर वित्तीय संस्थानों से संबंधित ज्ञान है वो रखते हों, और साथ में तीन और व्यक्तियों को भी केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाएगा, यानी कि छह व्यक्तियों को यहाँ पर, छह जो सदस्य हैं, कौन से अंशकालिक और साथ में गैर सरकारी सदस्य हैं, छह सदस्यों को भारत सरकार के द्वारा नामित किया जाएगा, यानी कि सार्वजनिक क्षेत्र में, सार्वजनिक क्षेत्र के बीमा कर्ता से संबंधित विषय वस्तु का ज्ञान रखने वाले व्यक्ति होंगे उनके लिए। तो तीन तीन छह व्यक्ति ये हो गए, और साथ में अध्यक्ष है उसको भी केंद्र सरकार के द्वारा नामित किया जाएगा। समझ गए आप लोग? अगर हम बात करें भारत में तरलता की, अगर हम लोग बात करें, देखिए तरलता बैंकिंग सिस्टम में लिक्विडिटी, लिक्विडिटी का मतलब क्या है? पैसा होना है। बैंकिंग क्षेत्र में ज्यादा मात्रा में पैसा है, कैश है, तो उसको क्या बोलेंगे? लिक्विडिटी ज्यादा है। पैसा कम हो गया यानी कि लिक्विडिटी कम हो गई, बस यही है, और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखिए ये, ये न्यूज में क्यों है तो सुर्खियों में इसलिए है, 2019 से अधिशेष की स्थिति थी बैंकों के पास में, 2019 में बैंकों के पास में सरप्लस था, अतिरिक्त पैसा था, लेकिन 2022 में भारतीय बैंकिंग प्रणाली में भैया अब क्या हो गई, तरलता की कमी की स्थिति आ गई है, पैसा क्या हो गया, कम हो गया है। तो देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर बैंकिंग प्रणाली में तरलता की कमी के प्रमुख कारण की, ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से कमी आई है, तो आप लोगों को देखने को मिलेगा एक कारण तो है कि पूंजी खाते के साथ साथ चालू खाते के स्तर पर भुगतान संतुलन घाटे में वृद्धि हुई है, इस वजह से बैंकिंग क्षेत्र में क्या हो गया, पैसा कम हो गया है। दूसरा, अमेरिकी डॉलर के मुकाबले रुपए में होने वाले गिरावट को रोकने के लिए आरबीआई द्वारा कठोर उपाय अपनाए गए हैं, जिससे खुली बाजार में तरलता कम हो गई है। तरलता कम आप लोगों को देखने को मिले क्योंकि आरबीआई ने अतिरिक्त पैसे को सोख लिया है, जिससे डॉलर है वो और ज्यादा सशक्त ना हो। तो ये चीज हम लोग देखने को मिलेगी। अभी वर्तमान में डॉलर देखिए लगभग में कितने का चल रहा है, अस्सी बयासी रुपए के करीब में चल रहा होगा। ओके, तो इतना ज्यादा हो गया। अगर हम बात करें त्योहार के सीजन के कारण लोगों द्वारा विवेकाहीन जो खर्च है वो किया जाता है।
विवेकाधीन खर्च में जो वृद्धि है वो की जाती है। तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगा, भैया लोग बहुत खर्च कर रहे हैं तो बैंकों से वो पैसा निकाल के ही खर्च करते हैं, तो बैंकों में पैसा कम रहता है, तो बैंकों में पैसा कम हो जाता है। सरकार के नकदी जो शेष हैं में अत्यधिक वृद्धि होना, तो ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा लगभग तीन ट्रिलियन रुपए। इसके अलावा कंपनी द्वारा अग्रिम कर भुगतान के कारण भारी मात्रा में धन का निर्वाह होना आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें धीमी धीमी जमा वृद्धि के मुकाबले बैंक ऋण में उच्च वृद्धि आप लोगों को देखने को मिलेगी, तो ये बहुत सारे कारण हैं। देखिए अगर हम बात करें जो बैंकिंग व्यवस्था में तरलता के बारे में और इसके महत्व के बारे में बात करें तो देखिए आप लोगों को देखने को मिलेगा। तरलता किसे कहते हैं? अगर पैसा आप लेने जाएं, कैश लेने जाएं, वो आसानी से उपलब्ध हो जाए, यानी कि बैंक में पर्याप्त मात्रा में तरलता है। अगर ना मिले पैसा, ऋण है वो बहुत ज़्यादा महंगा मिले तो समझ लीजिए तरलता कम है। अगर हम बात करें अधिशेष बनाम घाटे की, अगर हम लोग बात करें तो किसी दिन किसी दिन बैंक बैंकों के पास में सरप्लस होता है, तो सरप्लस होता है तो वो आरबीआई को ऋण के रूप में दे देती है, आरबीआई को दे देती है। ओके, और आप लोगों को देखने को मिला किसी दिन बैंक को घाटा होता है, पैसे की आवश्यकता होती है, तो वो क्या करती है, रिपो रेट पर आरबीआई से ले लेती है। तो ये चीज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, वही से भी यहाँ पर चीज समझाई गई है। ओके, अगर हम बात करें यहाँ पर बैंकिंग प्रणाली में तरलता की कमी के प्रभाव की, अगर हम बात करें कि इसका प्रभाव क्या पड़ सकता है बैंकिंग व्यवस्था में, तो बहुत सारे प्रभाव पड़ सकते हैं। जैसे बैंक प्राय तरलता की कमी को दूर करने के लिए जमा राशि पर ब्याज की दर बढ़ा देती हैं, तो लोग ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पैसा है वो बैंकों में रखेंगे। अधिक ब्याज वाली विशेष जमा योजनाओं को बढ़ावा देती हैं, इससे बैंकों के लाभ में कमी आती है। अगर हम बात करें मुद्रा बाजार दरों में वृद्धि के कारण उधार ली गई धनराशि की लागत है वो बढ़ जाती है। उदाहरण के लिए तरलता की कमी की स्थिति के कारण हाल ही में ट्रेजरी बिल या फिर टी बिल पर जो प्रतिफल है प्रतिफल है उसमें वृद्धि हुई है। अगर हम बात करें ऐसे परिदृश्य में आरबीआई है वो रिपो दर में बदलाव कर देती है और यही जो रिपो रेट होता है इससे बैंकों की उधार देने की जो रिपो से संबंधित जो दरें होती हैं, उससे रिलेटेड जो दरें होती हैं, संबद्ध जो दरें होती हैं, उनमें भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। दरों और निधियों की सीमांत लागत सीमांत लागत पर आधारित उधार देने की दर में वृद्धि होती है। जो एमसीएलआर आप लोगों को देखने को मिलेगा वो भी क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है, उसमें वृद्धि होगी। ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगा। उधार देने की दर में वृद्धि आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसके परिणाम स्वरूप उपभोक्ताओं के लिए ऋण की ब्याज दरें बढ़ जाएंगी, तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। अगर मांग में कमी, जो मांग में कमी जो आगे आर्थिक गतिविधियों के संकुचन का कारण बन सकती है, क्योंकि आप लोग देखने को मिलेगा मांग की कमी होगी, मांग की कमी होगी तो आगे जाकर के संकुचन का कारण बन सकती है। अगर हम बात करें समृद्धि हेतु उधार लेने की, समृद्धि हेतु उधार लेने की लागत को बनाए रखने के लिए सा, के साथ साथ अपनी मौद्रिक नीतियों को कठोर बनाए रखना आरबीआई के लिए कठिन होगा, तो ये भी आप लोग देखने को मिलेगा। तो समृद्धि हेतु उधार लेने की जो लागत है उसको बनाए रखना भी क्या हो जाता है, आरबीआई के लिए एक चैलेंज भरा हो जाता है। अगर हम बात करें परिसंपत्ति की गुणवत्ता और पुनर्गठन की बात करें, एसिड क्वालिटी एंड रिकंस्ट्रक्शन की अगर हम लोग बात करें, गैर गैर निष्पादन निष्पादन परिसंपत्ति की बात करें, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो होता है, अगर हम इसकी बात करें तो हाल ही में आरबीआई ने भारत में बैंक बैंकिंग की प्रवृत्ति और प्रगति 2021-22 रिपोर्ट प्रकाशित की है। इस रिपोर्ट के अनुसार बैंकों का सकल सकल गैर निष्पादन परिसंपत्ति जो देखने को मिलेगा, सकल गैर निष्पादित परिसंपत्ति जिसको ग्रॉस एनपीए बोलते हैं। देखिए ग्रॉस एनपीए क्या होता है, आप लोगों को देखने को मिलेगा कि फॉर एग्जांपल के लिए मानते हैं एक बैंक है, उसका सौ रुपए एनपीए, एनपीए तो आप लोग जानते हैं, अभी मैं आप लोगों को बताया था कि नब्बे दिनों तक अगर ऋण पर ना ही ब्याज किसी भी प्रकार का रिटर्न ना आए तो उस ऋण को हम रख देते हैं एनपीए में। लेकिन जब एनपीए में रखते हैं तो उसके बदले बैंक को कुछ पूर्व उपाय के रूप में रखना पड़ता है, मतलब सौ रुपए तो एनपीए हो गया। अब ये सौ रुपए के बदले बैंक के लिए, क्योंकि ये पैसा है बैंक का नहीं है, ये लोगों का पैसा है, ये डूब गया तो तो लोगों का पैसा डूबेगा। इसीलिए क्या होता है, इसके रूप में जितनी धनराशि होती है जिस कैटेगरी में होती है तो पूर्व उपाय के रूप में धनराशि रखनी होती है। मानते हैं कि यहाँ पर जो एनपीए है वो सेकंड कैटेगरी में आता है, तो यहाँ पर मानते हैं चालीस प्रतिशत उसको चालीस प्रतिशत उसको रखना है ऋण के रूप, मतलब पूर्व उपाय के रूप में, तो चालीस रुपए, तो टोटल कितना हो गया, एक सौ चालीस रुपए हो गया ना, एक सौ चालीस रुपए हो गया। तो एक सौ चालीस रुपए क्या कहलाएगा, ग्रॉस एनपीए कहलाएगा। और नेट एनपीए क्या है, सौ रुपए नेट एनपीए, क्योंकि चालीस रुपए क्या है, ये पूर्व उपाय के रूप में रखी गई धनराशि है। ये पंद्रह रुपए भी हो सकती है, बीस रुपए भी हो सकती है, पच्चीस रुपए भी हो सकती है, चालीस रुपए भी हो सकती है, सौ रुपए भी हो सकती है, आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, क्योंकि ऐसा क्यों है, क्योंकि जो एनपीए होता है उसको हम तीन श्रेणियों में बांट करके रखते हैं। पहली श्रेणी होती है अगर किसी ऋण पर, किसी, किसी ऋण पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि 90 दिनों से लेकर के 12 महीने तक, 90 दिनों से लेकर के 12 महीने तक अगर किसी भी प्रकार के ब्याज और मूलधन की प्राप्ति नहीं होती है तो हम उसे फर्स्ट कैटेगरी में रखते हैं, अवमानक परिसंपत्ति सब स्टैंडर्ड एसेट में रखते हैं। और सब स्टैंडर्ड एसेट में जब हम उसे रखते हैं तो यह इसको दो भागों में बांटा जाता है, एक होता है सुरक्षित, दूसरा होता है असुरक्षित। अगर सुरक्षित है सब स्टैंडर्ड तो उसके बदले 15% पूर्व उपाय के रूप में धनराशि रखनी होती है, और अगर वो असुरक्षित है तो 25% रखनी होती है। सुरक्षित क्या होती है, जिस पर कि भैया ये किसी कारण बस कोई व्यक्ति है वो चूक गया है लेकिन ये रिटर्न कर देगा, तो वो ये ईमानदार बंदा है जिसने ये ऋण लिया है। लेकिन क्या हुआ इस बार वो रिटर्न नहीं कर पाया, बीबी ने 9 लाख का हार मांग लिया था इसलिए पैसे खत्म हो गए थे, तो जो उसने ऋण लिया था वो नहीं चुका पाया। लेकिन उसने कहा है कि साहब मुझे 6 महीने का वक्त दे दो, मैं चुका दूंगा, मैं बहुत ईमानदार हूँ, मेरा देख लीजिए, देख लीजिए सिबिल रेटिंग बहुत अच्छा है, ओके, तो मैं अपनी बीबी की कसम खा करके कहता हूँ। <laughs> तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। और अगर यही जो एनपीए है इसमें 12 महीने से लेकर के 12 महीने से लेकर के और 3 वर्ष तक, मतलब 3 इयर्स तक, 12 महीने से लेकर के मतलब 1 साल से लेकर के 3 वर्ष तक अगर किसी एनपीए पर ना ही ना, ऐसे किसी ऋण पर ना ही ब्याज की प्राप्ति हो ना ही मूलधन की प्राप्ति हो, तो उसके लिए हम उस एनपीए को सेकंड कैटेगरी में रखते हैं, यानी कि डाउटफुल परिसंपत्ति में रखते हैं। जो डाउटफुल परिसंपत्ति होता है, डाउटफुल एसेट होता है, उसके बदले 40%, जैसे 100 रुपए एनपीए है तो 40% रखना होगा पूर्व उपाय के रूप में। इसी तरह से अगर 3 वर्ष से ज्यादा हो जाए और उस पर आज तक कभी भी ना ही उस पर ब्याज मिला ना ही मूलधन मिला, तो उसको थर्ड कैटेगरी में रखते हैं, उसको बोला जाता है लॉस एसेट बोला जाता है। इसके बदले पूरा 100% एनपीए, जितना एनपीए होता है उसका 100% पूर्व उपाय के रूप में रखना होता है। देखिए लॉस एसेट में उसे रखा जाता है जिसे, जिसे आप लोग देखने को मिलेगा जो डूबी हुई परिसंपत्ति होती है, लेकिन आरबीआई या फिर किसी अन्य विभाग के द्वारा उसको राइट ऑफ अभी तक ना किया गया हो, राइट ऑफ आंशिक रूप से या फिर पूर्ण रूप से राइट ऑफ नहीं किया गया हो, उसे थर्ड कैटेगरी में रखते हैं। राइट ऑफ क्या होता है, एक प्रणाली होती है। देखिए ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम लोग बात करें, देखिए यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेगा बैंकों का सकल गैर निष्पादन परिसंपत्ति जो ग्रॉस एनपीए आप लोगों को देखने को मिलेगा 2017-18 में अपने शीर्ष 9% पर था, जो घटकर सितंबर 2022 में पाँच प्रतिशत के स्तर पर आगे है। तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये है, देखिए इस तरह से ये यहाँ पर बताया है ये सारी चीज़ें कि देखिए किस तरह से एनपीए एनपीए बनता है, जो अभी हम आप लोगों के लिए समझा चुके हैं। एनपीए के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए एनपीए के बारे में जो अभी हम आप लोगों को बताए थे वो सारी चीज़ें रिपीटेड है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ एनपीए के बारे में आप लोग ध्यान रखना है। एनपीए के लिए अभी हमने आपको बताया था नब्बे दिन, लेकिन हर चीज़ पर ये लागू नहीं होता। कृषि के लिए अलग कंडीशन होती है। एनपीए आप लोगों को देखने को मिलेगा ऐसा ऋण, ऐसा ऋण आप लोग देखने को मिलेगा ऐसा ऋण जिस पर नब्बे दिनों तक, 90 डेज तक ना ही ना ही ब्याज प्राप्त हो इस पर, ना ही ब्याज प्राप्त हो, ना ही मूलधन प्राप्त हो, मूलधन प्राप्त हो, तो उसको हम किस में रख देते हैं, ऐसे ऋण को हम क्या बोल देते हैं, एनपीए बोल देते हैं, एनपीए बोल देते हैं। लेकिन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि ये नब्बे दिन की जो कैटेगरी है ये हर चीज पर लागू नहीं होती। कृषि क्षेत्र के लिए कंडीशन क्या है, अलग है, तो इंपॉर्टेंट लिख लीजिए। कृषि क्षेत्र के लिए अगर एग्रीकल्चर की बात करें तो यहाँ पर एग्रीकल्चर में अगर कम अवधि का अगर ऋण दिया गया है, मतलब लघु अवधि का शॉर्ट टर्म का लोन दिया गया है, लघु अवधि का ऋण दिया गया है, तो उसके लिए आप लोगों को दो जोत क्षेत्र का जो दो जोत मौसम का वेट करना पड़ता है। मतलब जोत मौसम क्या होता है, एक बार फसल को बोने से काटने तक का जो समय होता है उसको एक, एक जोत मौसम बोला जाता है। फिर हम दूसरी फसल बोते हैं और फिर उसको काट लेते हैं, उसको दूसरी जोत जोत समय बोला जाता है। तो दो जोत समय का वेट करना पड़ेगा, मतलब दो बार किसान अपनी फसल काट ले और फिर भी वो अपना ऋण ना चुकाए, ना ही ब्याज चुकाए, तब हम उसे एनपीए की श्रेणी में रखेंगे। और इसी तरह से अगर कृषि क्षेत्र में दीर्घ काल के लिए यहाँ पर ऋण दिया गया है तो एक जोत मौसम, एक जोत मौसम का प्रतीक्षा करना होता है, एक जोत मौसम की प्रतीक्षा करनी होती है। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा जो एनबीएफसीज हैं उनके लिए नब्बे दिन का कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता है। एनबीएफसीज के लिए 180 दिन वाला कॉन्सेप्ट लागू होता है, यानी कि 180 दिन तक वेट करना पड़ता है। तो जो एनबीएफसीज होती है, गैर एनबीएफसीज होती हैं, यानी कि गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान होते हैं, उनके द्वारा जो ऋण दिया जाता है उसके लिए 180 दिन वाला कॉन्सेप्ट लागू होता है, 90 दिन वाला कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता। तो ये चीज है, मतलब ये दो नोट हैं, ये दो नोट आप लोगों को ध्यान रखने हैं। और कोई इंपॉर्टेंट चीज यानी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, मैं और साइड से हट जाता हूँ। तो चलिए, वैसे महामैराथन क्लास ज्वाइन करेंगे तो वहां पर पढ़ा देंगे। तो यही ये सारी चीजें यहाँ पर दे रखी है, एनबीएफसी वाली यहाँ पर नहीं दे रखी है तो वो ऐड एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं आप लोग। देखिए यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कुछ संबंधित यहाँ पर आप लोगों के लिए पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर ईज के बारे में देखने को मिलेगा, enhanced access and service excellence आप लोगों के लिए एक सुधार देखने को मिलेगा। इन सुधारों को 2018 ईजी वन वन पॉइंट जीरो, जो इजी वन पॉइंट जीरो में शुरू किया गया था। इजी सुधार का निरीक्षण भारतीय बैंक संघ जो आईबीआई आप लोगों को देखने को मिलेगा, Indian bank association जिसको बोलते हैं द्वारा किया जाता है। नवीनतम इजी सुधार इजी नेक्स्ट में दो प्रमुख पहले आप लोगों को शामिल देखने को मिलेगी। नंबर एक तो है समान पब्लिक सेक्टर बैंक सुधार एजेंडे के लिए इजी 5.0 की शुरुआत की गई है। इसके तहत पब्लिक सेक्टर आधुनिक क्षमताओं हेतु निवेश को जारी रखेंगे और साथ में साथ ही वे ग्राहकों की परिवर्तनशील जरूरतों और बदलती प्रतिस्पर्धा और नई तकनीकी अपनाने की दिशा में प्रयासरत रहेंगे। बैंकों की व्यावसायिक व्यावसायिक प्राथमिकताओं के आधार पर इजी 5.0 के अतिरिक्त बैंक बैंक विशिष्ट तीन वर्षीय रणनीतिक रोडमैप तैयार किया जाएगा। इसके तहत व्यवसाय बढ़ोतरी, लाभ प्रदाता, जोखिम, ग्राहक सेवा, परिचालन और क्षमता विकास आदि पर जोर दिया जाएगा। तो ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी। इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा एल ओ आर एस की लो आर एस आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको इंटर ऑपरेटेबल रेगुलेटरी सैंडबॉक्स जिसको बोलते हैं। तो आरबीआई ने लो आर एस के लिए मानक परिचालन प्रक्रिया है वो घोषित की है। अगर हम बात करें एसओपी को, फिनटेक, फिनटेक क्या होती हैं, जो फाइनेंस से रिलेटेड सुविधाएं प्रदान करती हैं तो उनको हम फिनटेक बोलते हैं। तो फाइनेंस से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजी होती है, प्रौद्योगिकी होती है, वो फिनटेक कहलाती है। तो फिनटेक पर, फिनटेक पर अंतर विनियामक तकनीकी समूह जो आप लोगों को देखने को मिलेगा IRTG, inter regulatory technical group आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसको आईआरटीजी बोलते हैं, ने तैयार किया है। आईआरटीजी की अध्यक्षता आरबीआई का फिनटेक जो प्रभा विभाग है वो इसका अध्यक्षता करता है। अगर हम बात करें भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड, जो आप लोगों के लिए सेबी देखने को मिलेगा, और साथ में अगर हम बात करें एड्रा की बात करें, और साथ में आईएफएससीए की अगर हम बात करें, और साथ में आप लोग देखने को मिलेगा जो पेंशन निधि विनियामक और विकास प्राधिकरण है, और केंद्र सरकार के प्रतिनिधि भी इसमें आप लोगों को शामिल देखने को मिलेंगे। मतलब इतना ज्यादा आप लोगों के लिए इसमें याद नहीं रखने की आवश्यकता है। ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा कि लो आर एस एक ऐसा तंत्र है जो उन नवीन और हाइब्रिड वित्तीय उत्पादों या सेवाओं के परीक्षण की सुविधा प्रदान करता है जो एक से अधिक वित्तीय क्षेत्र की विनियामकीय परिधि में आते हैं। तो ये चीज आप लोग देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें फ्रेमवर्क की मुख्य विशेषताओं की, अगर हम बात करें तो उत्पाद की मुख्य विशेषताएं विनियामक के प्रभाव को निर्धारित करेंगी। जिस विनियामक के अधिकार क्षेत्र में ऐसी विशेषताएं होंगी वह प्रधान विनियामक होगा। ओके, तो ये चीज आप लोगों के लिए देखने को मिलेगी। प्रमुख विशेषता दो तरह से तय की जाएगी, मौजूदा उत्पादों जैसे कि आप लोगों को ऋण और जमा आदि पर देखने को मिलेंगी। ओके, तो ये चीजें हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर कुछ ऐसी विशेष बात नहीं है। देखिए हम लोग यहाँ से कल हम लोग देखेंगे, मतलब बहुत रात हो गई है, अब क्लास को ओवर कर देते हैं। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक देखने को मिलेगा, वसूली और पुनर्गठन उपाय की जो रिकवरी एंड रीस्ट्रक्चरिंग मेजरमेंट है, मेजर है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ से हम लोग कल देखेंगे। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको हम लोग कल देखेंगे। और एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है, इनके बारे में भी देखेंगे। तो देखिए तीन और वसूली वाले जो अधिकरण हैं वो यहाँ पर उनकी पीठें हैं वो गठित की गई हैं, तो ये चीज़ आप लोग देखने को मिलेगी। तो हम लोग कल इसको देखेंगे। तो चलिए आज के लेक्चर को यहाँ पर ही ब्रेक करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप लोगों के लिए हम बोले थे economics को घोल करके पिला देंगे, समय तो थोड़ा सा लगेगा, लेकिन इन क्लासेस को देखने के बाद आपको कहीं गूगल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि हमको ये शब्द अभी भी समझ में नहीं आया। तो जितने भी महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं उनसे आपको रूबरू करा देंगे, एकदम एकदम घोल करके पिला देंगे। तो आकर के ये वाली क्लास कर लीजिए जो vision 365 है। इसके अलावा आप लोग हमारी महामैराथन क्लास कर लीजिए, आप एकदम राजा बाबू बन जाएंगे economics के क्षेत्र में। तो चलिए आज की क्लास को यहाँ पर ही ओवर करते हैं। ओके, तो ये चीज़ आप लोगों को देखने को।